Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे भूगोल के पेपर नंबर वन के mahasangram revision class के बारे में। Regionalgeography पेपर का नाम है आपके, और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर आज के वीडियो के माध्यम से चर्चा करूंगा। एक विश्वविद्यालय का पेपर हो गया और मुझे ध्यान नहीं था कि उसकी डेट कब है, और पेपर हो गया तो मेरे पास पेपर आया और मैं ये पेपर मतलब मैं तैयार कर चुका था महासंग्राम वीडियो, लेकिन अभी बहुत सारे विश्वविद्यालय के पेपर बचे हुए हैं, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा और वो क्वेश्चन पेपर भी मैं दिखा दूंगा जो हुआ है, ठीक है। और मैं उससे पहले ही इस महासंग्राम वीडियो को बना चुका था, लेकिन आ, कमेंट मैंने आपका देर में देखा कि भाई आपका पेपर कब है, तो पेपर हो गया। मैं अब प्रयास यही करूँगा कि आपकी पेपर से पहले, अच्छा एक विश्वविद्यालय का पेपर शायद कल है तो उसके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। लिखित टाइप की परीक्षाएं खूब अधिक मात्रा में हो रही हैं आप लोगों की, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये lecture. BA पंचम semester में पेपर नंबर वन में geography के Regionalgeography मतलब कि pradeshik bhugol आपको पढ़ना पड़ता है। अब pradeshik bhugol में क्या पढ़ना है उसको लेकर के सिलेबस मैंने दिया था, आप लोगों ने देखा होगा। यह वीडियो अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, ये भी नहीं जानते हैं कि हमको पढ़ना क्या है और क्या सिलेबस में शामिल है, तो भी आप अगर यह वीडियो देख लेंगे तो आप अपनी परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाएंगे, ये बात ध्यान रखेंगे। तो बहुत ही कॉन्फिडेंस आएगा आपको अगर इस वीडियो को आप अंत तक देखेंगे तो। आइए हमारे साथ थोड़ा एक दो घंटे का समय बिताएं आप लोग, ताकि क्या हो कि परीक्षा के दिन में जब आप परीक्षा देने जाएं, परीक्षा हॉल में बैठे, तो आपके दिमाग में वो सारी बातें आ जाएं जो आप मैं आपको बताऊंगा आज के वीडियो के माध्यम से। तो इसका पेपर नंबर टू का भी महासंग्राम वीडियो मैं दे चुका हूँ, पॉलिटिकल साइंस के पेपर वन और पेपर टू का दे चुका हूँ, हिंदी के पेपर टू का दे चुका हूँ, पेपर वन का देने वाला हूँ जल्द ही, तो उस सभी के लिए आप तैयार रहिए। और Subject के लगातार महासंग्राम वीडियो आपको मिलते रहेंगे। ये रिवीजन क्लास है जिसमें हम छोटे-छोटे प्रश्नों को लेते हैं और आपकी परीक्षा में ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं। ये पहला ही प्रश्न पूछा गया है अभी विश्वविद्यालय में, एक विश्वविद्यालय, शायद ये विश्वविद्यालय प्रोफेसर रज्जू भैया का पेपर हुआ है या किसी का हुआ है पेपर, ठीक है, तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। ये पहला प्रश्न ही पूछा गया था, दूसरा प्रश्न भी पूछा गया था। तो ये सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपकी परीक्षा में भी आ सकते हैं। मैं पेपर भी अपलोड कर दूंगा हमारे दूसरे चैनल पर, हमारा दूसरा चैनल है ba cracker, तो उस पर मैं आज ही उस पेपर को अपलोड कर दूंगा, उसको भी देख लीजिएगा आप सभी लोग, ठीक है। पेपर नंबर वन है pradesh से क्या, मतलब प्रश्न नंबर वन, pradesh से क्या तात्पर्य है, pradesh क्या है। अच्छा, इसको लेकर के मैंने एक वीडियो भी बनाई थी चैप्टर नंबर वन की, उसमें pradesh से रिलेटेड बहुत सारी बातों को हमने उसमें आपको बताया है। pradesh है क्या वास्तव में, इसको समझते हैं। pradesh जानते हैं क्या है? pradesh से आशय एक ऐसे क्षेत्र से होता है जो किसी न किसी आधार पर अपने समीपवर्ती क्षेत्रों से अलग हो और विभेदित किया जा सके। मतलब कि जो उसके आसपास की एरिया है उस एरिया से वह एरिया जिस एरिया की हम बात कर रहे हैं वो अलग हो, अलग विशेषता रखता हो, अलग तरीके की उसमें जो है चीज़ें हों, मतलब प्रदेश जो होगा वो ऐसे ऐसा क्षेत्र होगा जो किसी न किसी आधार पर अपने समीपवर्ती क्षेत्रों से क्या होता है, अलग होता है, या उसको हम किन्हीं आधारों पर या कई आधारों पर उसको हम अलग कर सकते हैं, बांट सकते हैं। तो ये होता है प्रदेश। प्रदेश की परिभाषा देना कोई सरल काम नहीं है, लेकिन फिर भी विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से इसकी परिभाषा दी है। हर्बर्टसन महोदय कहते हैं कि प्रदेश वह भौगोलिक इकाई होती है, प्रदेश वह भौगोलिक इकाई होती है जो या जिसमें भूमि होती है, जल है, वायु, पशु, पेड़ पौधे, मनुष्य, ये सब क्षेत्रीय स्तर पर परस्पर इतने घनिष्ठ और विशिष्ट संबंध में संयुक्त होते हैं, जुड़े हुए होते हैं कि उनसे संपूर्ण की बिलग यानी अलग, बिलग माने अलग, यानी अगर उनसे कोई चीज़ इन सभी संपूर्ण चीज़ों से कुछ चीज़ अलग हो जाती है तो उसकी अनूठी पहचान बन जाती है। मतलब कि ये सब एक साथ मिल करके रहते हैं, उसी क्षेत्र को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रदेश बोलते हैं। प्रदेश वह भौगोलिक इकाई है जिसमें भूमि, जल, पशु, वायु, पेड़ पौधे और मनुष्य क्षेत्रीय स्तर पर इतने घनिष्ठ संबंध रखते हैं परस्पर। देखिए, जल मनुष्य को प्रभावित करता है, मनुष्य जल को। इसी प्रकार से जितनी भी जैसे वायु, पशु, पक्षी, भूमि, ये मनुष्य से भी प्रभावित होते हैं और मनुष्य को भी प्रभावित करते हैं कहीं ना कहीं पे। तो इस तरीके से वातावरण में सारी चीज़ें आती हैं। वातावरण मनुष्य को भी प्रभावित करता है और मनुष्य वातावरण को भी प्रभावित करता है। और इस दृष्टि से देखें तो जो क्षेत्र होता है या भौगोलिक इकाई जो होती है एक ऐसी जिसमें भूमि, जल, वायु, पशु, पेड़ पौधे और मनुष्य क्षेत्रीय स्तर पर एक दूसरे से परस्पर घनिष्ठ संबंध होते हैं, विशिष्ट संबंध में जुड़े हुए होते हैं और उनसे संपूर्ण की बिलग अथवा अनूठी पहचान बन गई होती है। मतलब कि एक अलग दायरा फिक्स हो गया है, एक अलग प्रदेश के रूप में वो जाने जाते हैं इन सभी की विशेषताओं के मिलने से, तो उसी प्रदेश को, उसी क्षेत्र को हम लोग प्रदेश कहते हैं। ये बात ध्यान रखें। उसी भौगोलिक इकाई को जिसमें सभी लोग भूमि, जल, वायु, पशु, पेड़ पौधे, मनुष्य, ये सब घनिष्ठता से संबंधित होते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, एक दूसरों से प्रभावित होते भी हैं और विशिष्ट संबंध होता है, संयुक्त रूप से जुड़े हुए रहते हैं और इनकी अलग पहचान बनी हुई होती है। तो इसी भौगोलिक इकाई को हम प्रदेश कहते हैं। ये परिभाषा दी है हर्बर्टसन महोदय ने और बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा दी है और मेरे हिसाब से इस परिभाषा पर आपको पूरे के पूरे नंबर देने चाहिए, बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा है। दूसरा प्रश्न आप देखेंगे, दूसरा प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दूसरा प्रश्न, सतत विकास का अर्थ और परिभाषा बताएं। सतत विकास को अंग्रेजी में बोलते हैं Sustainable Development. क्या बोलते हैं? Sustainable Development बोलते हैं सतत विकास को। सतत विकास यानी Sustainable Development, इसी को संतृप्त विकास भी कहा जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो सतत विकास में होता क्या है कि एक ऐसा विकास जो कि पर्यावरण को भी ध्यान रखता हो, अपनी भावी पीढ़ी के लिए संसाधनों को बचाने का भी प्रयास करता हो, संसाधनों का इस तरीके से दोहन किया जाए या विकास ऐसा किया जाए जिससे कि हमारी जो भावी पीढ़ी है उसके लिए कुछ बचा रह सके और वो भी अच्छे तरीके से जीवन यापन कर सके। ठीक है, समझे, सतत विकास का शाब्दिक अर्थ होता है, शाब्दिक अर्थ यह है कि ऐसा विकास जो जारी रह सके या कंटिन्यू होता रहे, टिकाऊ बना रहे, इसीलिए इसको सतत विकास को टिकाऊ विकास भी कहा जाता है। सतत विकास की मूल अवधारणा यह है कि इस बात को नीति के रूप में समझ लिया जाए कि विकास को उपलब्धियां, मतलब विकास को उपलब्धियां या विकास की जो उपलब्धियां हैं भविष्य में दीर्घावधि तक बनी रहें। दीर्घावधि मतलब लंबे समय तक जो है वो उपलब्धियां जो विकास के द्वारा हासिल की जा रही हैं वो भविष्य के लोग उसका उपयोग अच्छे तरीके से करते रहें, ऐसा विकास किया जाए। प्राकृतिक पर्यावरण परिसंपत्तियों सहित संपूर्ण संपदा को बहुत लंबे समय तक, दीर्घ अवधि तक संरक्षित रखा जा सके, यानी कि ऐसा विकास करें हम, ऐसे तरीके से आगे बढ़ें जिससे हमारी जो भावी पीढ़ी है या आने वाले जो हमारे बाल बच्चे हैं उनको भी वो चीज़ें मिलते रहें। जैसे कि अगर मैं बताऊं, पेट्रोल को इतना ज़्यादा निकालें या इतना यूज करें जिससे कि आने वाले समय भी पेट्रोल बचा रहे, ताकि हमारे बच्चे भी कार और मोटरसाइकिल में बैठ के घूम सकें। ठीक है, ये विकास, इस प्रकार का विकास जिससे पर्यावरण भी संरक्षित रह सके। ऐसा विकास जो कि आप बांध बनाओ, लेकिन बांध बनने से जितना पर्यावरण को नुकसान होता है उससे कहीं अधिक आप पर्यावरण को अगर जो है लाभ पहुंचाएंगे तो उससे फ़ायदा होगा और वही विकास सतत विकास भी वो कहलाएगा। <coughs> संसाधनों का आप ऐसे दोहन करें, कोयला इतना ही निकालें जितना आपकी आवश्यकता हो, आवश्यकता से अधिक कुछ भी ना करें, ठीक है। और ऐसे जो है अच्छे तरीके से यूज करें या उचित तरीके से संसाधनों का दोहन करें कि जिससे भावी पीढ़ी या आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए भी संसाधन संरक्षित रह सके, उचित रह सके। हम इस योग्य हों कि भावी पीढ़ियों के लिए उतनी ही पूंजी कल्याण के संभावित अवसर छोड़ सकें जो आज उपयोग हम कर रहे हैं। यानी जितना मौज हम काट रहे हैं संसाधनों का या प्राकृतिक संसाधनों का या जो पर्यावरण का जितना मौज हम काट रहे हैं, जितना उपयोग हम कर रहे हैं, जितना फ़ायदा ले रहे हैं, उतने फ़ायदा हमारा लड़का ले सके और वह से ज़्यादा फ़ायदा हमारा नाती ले सके, पनाती ले सके, छनाती ले सके। तो यह प्रकार के उपयोग, यह प्रकार के विकास करा जाए कि जैसे पर्यावरण ठीक रहा और हमारे लड़कियों पढ़ के मजम रहाएँ, उनके लिए कोनो संकट ना उत्पन्न हुए, उन्हों मोटरसाइकिल से घूमे, उन्हों उन्हों पेट्रोल मिले, उन्हों सोना चांदी मिले, नीचे खोदें तो उन्हों हीरा जवाहरात मिले। ऐसा नहीं कि कुल सोना चांदी आ जाए हम निकाल डारी। तो ई विकास होता सतत विकास। समझो भैया, समझ में आवा हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दियो। बिल्कुल चलें आगे बढ़ते हैं अगला। अच्छा, इसी बात को लेकर के सतत विकास की परिभाषा दी गई है। बर्टलैंड कमीशन के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करी गई थी 1987 में, उन्नीस सौ सतासी में, और उसी रिपोर्ट में कहा गया सतत विकास की परिभाषा को के बारे में कि आने वाली पीढ़ी की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु विकास ही सतत विकास होता है। यानी एक ऐसा विकास जो कि वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करती हो, इसके अलावा आने वाली पीढ़ी की जो आवश्यकताएं हैं उसको पूरा करने की क्षमता भी रखती हो। एक ऐसा विकास करें जिससे हमारा भी उपयोग जो हम हमको चाहिए वो हमको भी मिल जाए और जो हमारे लड़के को चाहिए वो हमारे लड़के को भी मिल जाए भविष्य में। ऐसा विकास किया जाए, उसी विकास को बोलते हैं सतत विकास, Sustainable Development. ठीक है, बोलो समझ में आया कि नहीं आया? मेरे हिसाब से कोई भी पॉइंट आपका बचा नहीं होगा, आपके समझ में सारी बातें आई हुई होंगी। यही है आपका सतत विकास। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानते हैं। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है भैया, प्रश्न क्या है? क्षेत्रीय संतुलन क्या है? क्षेत्रीय संतुलन से तात्पर्य किसी देश में विभिन्न भौगोलिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों के समान विकास से होता है। अर्थात विकास प्रक्रिया का संचालन इस प्रकार किया जाए कि विभिन्न क्षेत्रों के विकास को गतिशील रखने के साथ साथ पिछड़े हुए जो क्षेत्र हैं उनके विकास की गति को आर्थिक तीव्र रखा जाए, जिससे क्या हुआ, जो पिछड़े हुए क्षेत्र हैं वो भी विकसित क्षेत्रों के समान विकास स्तर प्राप्त कर सकें। इसका तात्पर्य कदापि यह नहीं है कि विकास प्रक्रिया में विकसित क्षेत्रों के और विकास को उस समय तक गतिहीन रखा जाए कि जब तक अन्य विकास या अन्य क्षेत्र इसके समान विकास स्तर प्राप्त न कर ले, और विकसित क्षेत्रों के विकास की गति को तीव्र रख करके इस उद्देश्य की पूर्ति की जा सकती है। मतलब कि क्षेत्रीय संतुलन का सीधा सीधा मतलब होता है, अगर मैं आपको सरल भाषा में बताऊं, क्षेत्रीय संतुलन, क्षेत्र में संतुलन या सामंजस्य बैठाना क्षेत्रीय संतुलन होता है। अब क्षेत्र में कैसा संतुलन होता है? क्षेत्र में देखिए, भौगोलिक क्षेत्र है और राजनीतिक क्षेत्र है। भौगोलिक, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्रों में क्या किया जाए, इन सभी क्षेत्रों में क्या किया जाए, संतुलन स्थापित करा जाए। कैसे? जैसे कोई क्षेत्र क्या है, कोई क्षेत्र पिछड़ा है बहुत ज़्यादा और कोई क्षेत्र बहुत ज़्यादा आगे है, ठीक है। अब इसकी गति है, ये आगे बढ़ रहा है। जैसे ये जो क्षेत्र आगे है, ये चार मोटरसाइकिल मान लेते हैं, चार मोटरसाइकिल एक दिन में बनाता है और ये दो ही मोटरसाइकिल एक दिन में बनाता है, तो इसीलिए पिछड़ा है। अब क्या किया जाए, एक ऐसा मॉडल या एक ऐसा व्यवस्था करी जाए जिससे ए वाला जो क्षेत्र है जो दो ही मोटरसाइकिल रोज बनाता है और बी वाला चार बनाता है, तो ऐसी व्यवस्था की जाए कि बी वाले को तो कोई छेड़खानी नहीं, जो बी वाले की गति वैसे चलने दी जाए, लेकिन जो ए वाला क्षेत्र है इसमें क्या किया जाए, इसमें पाँच मोटरसाइकिल इसमें बनाई जाए डेली। डेली कितनी मोटरसाइकिल बनाई जाए, पाँच मोटरसाइकिल। तो क्या हो जाएगा, कुछ दिन के बाद में ये बी की बराबरी कर लेगा, यानी जो पिछड़ा हुआ क्षेत्र था वो किसके बराबर आ जाएगा, वो विकसित क्षेत्रों के बराबर आ जाएगा। ऐसी स्थिति में क्या होगा कि अब दोनों समान हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, संतुलन हो जाएगा। ए क्षेत्र और बी क्षेत्र में क्या हो जाएगा, तालमेल हो जाएगा, संतुलन हो जाएगा, क्योंकि दोनों उतने ही बराबर के विकास पे होंगे। तो, तो ये होता है आपका क्षेत्रीय संतुलन। अब ये संतुलन भौगोलिक क्षेत्रों में हो सकता है, ये संतुलन आर्थिक क्षेत्रों में हो सकता है, और यही क्षेत्र, यही संतुलन सामाजिक क्षेत्रों में और राजनीतिक क्षेत्रों में आपको देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से आपके समझ में आ गया होगा कि क्षेत्रीय संतुलन होता क्या है। क्षेत्रीय संतुलन को अंग्रेजी में बोलते हैं रीजनल बैलेंस, ठीक है।
और क्षेत्रीय असंतुलन जो होता है वो विकास के हृदय मतलब विकास के उदय होने के कारण से होता है। कभी कभी क्या होता है कि एक क्षेत्र में ज़्यादा विकास हो गया, दूसरे में कम विकास हो गया, तो ऐसी स्थिति में उसी को मतलब उसी को ठीक ठाक करना ही एक प्रकार से क्षेत्रीय संतुलन होता है। एक होता है क्षेत्रीय संतुलन, एक होता है खंडीय संतुलन और एक होता है आय वितरण संतुलन। तो सभी में तालमेल बैठाना ही क्षेत्रीय संतुलन होता है। क्लियर? आगे देखिए, चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, खंडीय संतुलन। अब खंडीय संतुलन क्या है भैया, इसको समझें। खंडीय संतुलन को अंग्रेजी में बोलते हैं सेक्टरल बैलेंस। खंडीय संतुलन के अंतर्गत अर्थव्यवस्था के जो है विभिन्न खंड, जैसे कि आप देखते हैं कृषि हो गया, खनिज हो गया, उद्योग धंधे हो गए, यातायात के साधन हो गए, संचार के साधन हो गए, शिक्षा, प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग, तो ये सब जो आपका होता है ये सब खास करके खंडीय संतुलन के अंतर्गत अर्थव्यवस्था के ये सब विभिन्न खंड हैं और इनमें संतुलन स्थापित किया जाता है। कृषि में, खनिज में, मान लेते हैं किसी क्षेत्र में कृषि ज़्यादा हो रही है, किसी में खनिज उद्योग, किसी में यातायात के साधन का विकास, तो इन सभी में तालमेल जब तक नहीं बैठेगा तब तक विकास अच्छे तरीके से नहीं माना जाएगा या अच्छा विकास नहीं माना जाएगा। तो विभिन्न उद्योगों एवं व्यवसायों में पारस्परिक संतुलन स्थापित किए बिना विकास की प्रक्रिया को गति प्रदान नहीं की जा सकती है, ये बात ध्यान रखेंगे। एक उद्योग अथवा व्यवसाय के उत्पादों अथवा सेवाओं का उपयोग अन्य उद्योगों एवं व्यवसायों में आपदाओं मतलब कि आदाओं यानी कि अदाओं मतलब इनपुट्स के रूप में किया जाता है। जैसे कि मान लेते हैं कोई एक उद्योग है या कोई एक व्यवसाय है, तो उस उद्योग का अगर विकास आप करेंगे तो उसमें चूँकि अगर आप कृषि का विकास करेंगे तो कृषि के विकास में खास करके आपको शिक्षा का विकास, संचार का विकास, यातायात का विकास और प्रशिक्षण का विकास, इससे डेयरी उद्योग का विकास, ये सब विकास शामिल होगा। इसी प्रकार से अगर आप खनिज संसाधनों का विकास करेंगे तो उससे क्या होगा, यातायात के साधनों का विकास करना पड़ेगा, उद्योग तो स्थापित ही हो जाएगा। इसके अलावा संचार के साधनों का विकास करना पड़ेगा, शिक्षित होंगे तो अच्छे तरीके से खनिज का उत्पादन कर पाएंगे, प्रशिक्षण नहीं होगी तो खनिज कैसे निकाल पाएंगे, ट्रेनिंग नहीं होगी तो। तो इस तरीके से ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। यानी कि सभी जो तत्व हैं आपके खंडीय संतुलन में, जो अर्थव्यवस्था के विभिन्न खंड हैं, वो सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर एक में वृद्धि होती है तो दूसरा उससे प्रभावित होता है, और सभी चूंकि एक दूसरे से क्या हैं, एक खंड की क्रियाएं दूसरे खंड की क्रियाओं को या तो रोकती हैं यानी अवरुद्ध करती हैं, या फिर उसको दोहराती हैं, जिससे साधनों का अपव्यय होता है। अधिकतर विकासशील राष्ट्रों में विकास की गति धीमी होने के कारण से मुख्य है खंडीय संतुलन, ठीक है, इसी कारणों से होता है। कुल मिलाकर के अगर मैं देखूं तो उद्योगों में कुछ कुछ उद्योग जो होते छोटे उद्योग रॉ मटेरियल के रूप में काम आते हैं, इसीलिए सभी चीज़ों का विकास जरूरी होता है। किसी भी उद्योग को बढ़ाने के लिए, अर्थव्यवस्था को अच्छा बनाने के लिए, खंडीय संतुलन स्थापित करने के लिए कृषि, खनिज, उद्योग, यातायात, संचार, शिक्षा, प्रशिक्षण, इन सभी चीज़ों का विकास सही अनुपात में होगा तभी संतुलन बनेगा, अन्यथा संतुलन बिगड़ा रहेगा। ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिएगा पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न है, स्थानीय क्षेत्र नियोजन क्या है? स्थानीय स्तर की जो समस्याएं होती हैं और जो स्थानीय स्तर के जो कुछ मुद्दे होते हैं, इशूज़ होते हैं, उन्हीं का समाधान से रिलेटेड योजना जो होती है या उन्हीं से रिलेटेड जो योजना बनाने की जो क्रिया या प्रक्रिया होती है, उसी क्रिया या प्रक्रिया को स्थानीय क्षेत्र नियोजन कहते हैं। ठीक है, समझ में आएगा बातें। लोगों का कल्याण करना ये क्षेत्रीय नियोजन या स्थानीय क्षेत्र नियोजन का काम होता है। स्थानीय क्षेत्र का विकास करना इसकी प्राथमिकताएं होती हैं। सामाजिक सेवाओं और सुविधाओं को बनाए रखना, स्थानीय उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता की मात्रा में प्रोन्नति यानी उसमें बढ़ोतरी करना और परिवेश अथवा स्थानीय पर्यावरण को साफ सुथरा रखना, स्वच्छ रखना, उसको हरा भरा बनाए रखना यानी हरित बनाए रखना, इसके कुछ सतत प्रयोजन, सतत माने लगातार प्रयोजन होते हैं। ठीक है, लगातार ये चलते रहते हैं। लोगों और स्थानों से संबंधित या आकार में बहुत छोटा इकाई होती है, लघुत्तम नियोजन की इकाई होती है स्थानीय क्षेत्र नियोजन कि छोटे स्तर पर या एक स्थान विशेष के हिसाब से वहाँ पर सारी चीज़ों को, पर्यावरण को ठीक ठाक रखा जाए, पर्यावरण को स्वच्छ रखा जाए, हरा भरा बनाए रखा जाए, उसमें हमेशा पर्यावरण की देखभाल करी जाए। इसके अलावा जो उत्पाद हैं, स्थानीय उत्पाद हैं, स्थानीय जो सेवाएं प्रदान की जाती है उसकी क्वालिटी और उसकी जो क्वांटिटी यानी मात्रा और गुणवत्ता दोनों को बढ़ाया जाए। इसके अलावा तमाम प्रकार की सामाजिक सेवाएं, सुविधाएं, इन सभी को उच्च क्वालिटी में दी जाएं। यही सब होता है स्थानीय नियोजन। नियोजन माने होता है प्लानिंग या एक प्रकार से बोलते हैं आयोजन। नियोजन या आयोजन बात एक ही है। स्थानीय क्षेत्र का मतलब क्या होता है? स्थानीय क्षेत्र मतलब जो रीजनल एरिया है, ठीक है, स्थानीय जो क्षेत्र है उसका मतलब क्या होता है? रीजनल एरिया जो है एक प्रकार से उन्हीं के बारे में, उन्हीं का बैलेंस स्थापित करना या उन्हीं को नियोजित करना, उसी को प्लानिंग के तहत आगे बढ़वाना, यही होता है आपका स्थानीय क्षेत्र नियोजन। ठीक है, ताकि सभी की गुणवत्ता और सभी की मात्राता मात्रात्मक मतलब मात्रात्मकता में उचित तरीके से बढ़ोतरी हो सके, प्रोन्नति हो सके। क्लियर? आगे देखिएगा, छठा नंबर प्रश्न, स्थानीय क्षेत्र की विशेषताएं बताएं। स्थानीय क्षेत्र की विशेषताएं स्थान, ठिकाने और लोगों के साथ संबंध के शक्तिशाली बंधन को प्रतिबिंबित करती हैं। गैर स्थानीय क्षेत्र और लोगों के संबंध में यह संबंध के निर्बल होते अनुबंध और बढ़ती हुई भिन्नताएं प्रतिबिंबित करती है। उदाहरण के रूप में अगर समझे स्थानीय क्षेत्र की क्या विशेषताएं होती हैं, तो उदाहरण के लिए समुद्री समीर, स्थानीय पवन, समुद्री समीर, समीर माने पवन ही होती, हवाएं होती हैं, जो समुद्र में चलने वाली हवाएं होती हैं उन्हीं को समीर बोलते हैं। जो वायु चलती है स्थान पे मतलब कि स्थल पर, उसको पवन बोलते हैं। तो स्थानीय पवन समुद्र के किनारे काफ़ी प्रभाव डालती हैं। तो समुद्री समीर, स्थानीय पवन समुद्र के किनारे काफ़ी प्रभाव डालती हैं और समुद्र से दूर यह निर्बल हो जाती हैं एकदम से। कभी-कभी क्या होता है कि स्थानीय क्षेत्र उत्पाद क्या करता है या पहचान इतनी लोकप्रिय और विशिष्ट बन जाती है कि दूसरे स्थानों और क्षेत्रों में उसकी मांग की जाने लगती है। जैसे कोल्हापुर की जो चप्पल है वो बड़ी फेमस है, अब कोल्हापुर की चप्पल पहले कोल्हापुर में ही बनाई गई, लेकिन अब वो इतनी फेमस हो गई कि वो अन्य क्षेत्रों में भी मतलब कि उसको बेचा जाने लगा। तो ये होता है विशेषताएं कुछ स्थानीय क्षेत्र की। तो कोल्हापुर के चप्पल की अपनी विशेषताएं जिसके कारण से वो अलग अलग क्षेत्रों में उसकी डिमांड बढ़ती चली जाती है। जैसे मैसूर की चंदन की जो अगरबत्ती है वो बड़ी फेमस है और इसीलिए वो दुनिया भर के अलग अलग कोने में बेची जाती है। इसके अलावा शिव काशी के जो पटाखे हैं वो बड़े फेमस हैं, तो वो भी बेचे जाते हैं पूरे संसार मतलब दुनिया भर में, पूरे भारत में आपको मिलेंगे शिवकाशी के पटाखे। इसके अलावा नागा की सालें ये बड़ी फेमस हैं। कश्मीरी की जो पश्मीना साल है बड़ी फेमस है। वाराणसी की जो रेशमी साड़ियाँ हैं, ठीक है, बनारसी साड़ियाँ बड़ी फेमस हैं, बहुत दूर दूर के लोग उसको पहनते हैं। दिल्ली उल्ली तक की महिलाएं बनारसी साड़ियों की इतनी ज़्यादा प्रेमी है कि अगर आप उनको बनारसी साड़ी लेकर के जाकर दो, बड़ी खुश होती हैं। तो बनारसी साड़ियों की अलग ही रुतबा है, अलग ही जलवा है। मैं बनारस रहा हूँ, मैंने देखा भी है। मधुबनी कला जो है बड़ी फेमस है, कुचिपुड़ी का नृत्य जो है बड़ा फेमस है। तो ये सब कुछ स्थानीय क्षेत्र उत्पाद हैं जो कि अपनी विशिष्टताएं रखते हैं, अपनी योग्यताएं रखते हैं, अपनी क्षमताएं रखते हैं, जिसके कारण से ये पूरे के पूरे भारत में अपना रुतबा कायम किए हुए हैं, जिनकी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में बहुत मांग है। तो डिमांड ज़्यादा है, इसीलिए सप्लाई करनी पड़ती है। तो यही आपका यहाँ पर पूछा गया स्थानीय क्षेत्र की क्या विशेषताएं होती हैं। तो स्थानीय क्षेत्र का सीधा सा मतलब होता है कि पहले वो कहीं पर एक स्थान विशेष में छोटे से घर में बनाई जाती हैं, फिर धीरे धीरे करके वो अपने मार्केट में अपना प्रभुत्व स्थापित करती हैं और फिर धीरे धीरे अपने ज़िले में, फिर ज़िले के बाद में फिर वो प्रदेश में, प्रदेश के बाद में देश में और देश के बाद में विदेशों में अपना नाम कमाती हैं। तो ये तमाम प्रकार की चीज़ें मैंने आपको गिनाई, तमाम प्रकार के उदाहरण आपको मैंने समझाया, ठीक है। जैसे कि जैसे कि आपको मैंने आपको बता ही दिया तमाम पश्मीना साल से लेकर के कश्मीर की पश्मीना साल, नागा साल, इसके अलावा पटाखे, नागा की मतलब कि जो शिवकाशी के पटाखे हैं, मधुबनी कला है, कुचिपुड़ी नृत्य है, बनारसी साड़ियाँ हैं, ये सब, ठीक है। सातवां क्वेश्चन आप देखेंगे, नियोजन के क्या स्तर यानी प्लान के कितने स्तर होते हैं। किसी भी प्लान को एग्जीक्यूट करने में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, वही होता है नियोजन के स्तर, प्लान के। नियोजन जो होता है विभिन्न स्तरों पर किया जाता है, कई स्तर होते हैं नियोजन के, कई स्टेप होते हैं। एक छोटे स्थानीय क्षेत्र से प्रारंभ करते हुए इतने बड़े जितना कि विश्व स्तर तक नियोजन मानव जाति सॉरी मानव उन्नति और क्षेत्रीय विकास का अतरंग हिस्सा रहा है। और बहुत ही आ, समय पहले से यानी आदिकाल से, बहुत प्राचीन काल से लोग अपने कार्यकलाप या क्रियाकलाप, अपनी जो गतिविधियाँ होती हैं वो आवास, स्थान इत्यादि की योजना बनाते हैं कि भाई हमको कहाँ रहना है, कैसे घर बनाना है, किस तरीके से जीवन यापन करना है, इसकी एक प्लानिंग बनाते हैं। और यह समय और क्षेत्र को लेकर के सतत प्रक्रिया होती है और इसका लक्ष्य लोगों का और वातावरण का कल्याण करना होता है कि भाई हमको इस तरीके से आगे बढ़ना जिससे वातावरण भी बचा रहे और उसकी क्वालिटी में गिरावट ना आए और हम आगे बढ़ते रहें। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक कार्यक्रम यानी जिसको आप यूएनईपी बोलते हैं, इसको यूनेप बोलते हैं, और दूसरा है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जिसको आप यूएनडीपी बोलते हैं। ये सब पर्यावरण, निर्धनता, विकास, इन सभी आ, आ, के भूमंडलीय मुद्दों के स्तर पर काम करती हैं। राष्ट्र के कल्याण और विकास के लिए राष्ट्रीय योजनाएं बनाती हैं। राष्ट्रीय स्तर पर देश कल्याण और विकास के लिए योजनाएं बनाती मतलब बनाई जाती हैं। और इसके अलावा राज्य के इसके अलावा राष्ट्रीय स्तर पर देश के कल्याण और विकास के लिए योजनाएं बनाई जाती हैं। राज्य के स्तर पर राजकीय नियोजन परिषद है। राजकीय नियोजन परिषद राजकीय स्तर पर है जो पूरे राज्य के लिए योजना तैयार करती है। इसे प्रादेशिक योजना के नाम से जानते हैं। जिले के स्तर पर नियोजन और विकास संस्थाएं एक साथ कार्य करती हैं। जिलाधीश योजना क्रियान्वयन का समन्वय करता है। सामुदायिक विकास खंड चौथे स्तर की लघु नियोजन इकाइयाँ हैं। प्रत्येक सामुदायिक विकास के अंतर्गत लगभग पचास गांव जो होते हैं वो शामिल होते हैं। एक सामुदायिक विकास खंड के अंतर्गत कितने गांव होते हैं? पचास गांव होते हैं। यानी कि जो विकास खंड होता है, जैसे कि जैसे आपको बता दूं प्रखंड जिसको आप बोलते हैं या खंड, जिसमें आपका प्रमुखी ब्लॉक प्रमुख जो होते हैं, ब्लॉक जिसको आप बोलते हैं, तो एक ब्लॉक में पचास गांव होते हैं। उसको लेकर के कुछ संस्थाएं बनाई जाती हैं उसके विकास के लिए। तो छोटे छोटे चीज़ों में बांट करके आगे बढ़ा जाता है और उसमें अच्छे तरीके से विकास किया जाता है। तो ये आपका क्या होता है भाई, इसी को क्या बोलते हैं, यही आपका होता है क्या, नियोजन के स्तर। कई होते हैं नियोजन के स्तर, ठीक है। तो एक होता आपका पहला स्तर आपका हो गया, जैसे कि कोई छोटा गांव हो गया तो मतलब गांव पचास गांव होते हैं और ये खंड गांव और परिवार के स्तर पर योजना क्रियान्वयन के लिए जिम्मेदार होते हैं। स्थानीय क्षेत्र नियोजन छोटे इलाके जैसे गांव, बस्ती, मोहल्ले। तो सबसे छोटा होता है गांव, बस्ती, मोहल्ला प्रथम चरण। दूसरा होता है आपका, मान लेते हैं कि ये जो है पचास गाँवों को इकट्ठा करके एक बनता है आपका ब्लॉक, तो ब्लॉक स्तर पर योजनाएं बनाई जाती हैं। फिर उसके बाद में ब्लॉक के बाद में आप देखते हैं जिला स्तर पर सारी चीज़ें होती हैं। जिला के बाद में प्रदेश स्तर पर प्रादेशिक योजना बनाई जाती है। फिर उसके बाद में राजकीय यानी प्रदेश स्तर पर राजकीय नियोजन परिषद, उसके बाद में फिर देश स्तर पर राष्ट्रीय स्तर को लेकर के तमाम प्रकार की जो योजनाएं बनाई जाती हैं। और राष्ट्रीय स्तर के पहले आपका जो है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी और यूएनईपी जैसे चीज़ें बनाई जाती हैं। मतलब कि क्या है कि विकास जो होता है या नियोजन का जो स्तर होता है किसी भी चीज़ का, वो कई स्तर होते हैं। तो छोटे से लेकर के बड़े स्तर तक, एक विश्व स्तर सबसे आप मान सकते हो सबसे बड़ा विश्व, फिर उसके बाद में फिर देश को लेकर के, ठीक है, फिर उसके बाद में प्रदेश को लेकर के, ठीक है, एक स्तर होता है। प्रदेश से नीचे आपका एक स्तर होता है आपका ब्लॉक, सॉरी जिला का, जिला से नीचे आपका होता है ब्लॉक वाला, ब्लॉक से नीचे होता है गांव बस्तियों का, ठीक है। इस तरीके से ये सब होते हैं नियोजन के स्तर जो कि आपके समझ में आए हुए होंगे।
आगे देखिएगा, आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, विकास ध्रुव के बारे में बताएं। विकास ध्रुव जो है एक अमूर्त आर्थिक क्षेत्र है जो बल के क्षेत्र के रूप में कार्य करता है, जहां से केंद्रोपसारक बल परिधि तक मिलते हैं, मतलब तक निकलते हैं और जहां प्राथमिक उत्पाद मूल्य वृद्धि के लिए आकर्षित होते हैं। विकास ध्रुव एक बड़ा शहर है जहां आर्थिक गतिविधियां, उद्योग और सेवाएं आर्थिक बाहिरीताओं के कारण बड़े पैमाने पर संचालित होती हैं और परिधि के लोग उत्पादों की बिक्री और खरीद के लिए शहर में आते हैं। विकास ध्रुव का सीधा सीधा मतलब होता है, अगर मैं आपको सरल शब्दों में बताऊं, विकास ध्रुव, ध्रुव माने होता है केंद्र, विकास का केंद्र। जहाँ पर विकास का केंद्र होगा वहीं पर बहुत सारी चीज़ें आएगी। अगर एक बड़ी फैक्ट्री आपने स्थापित कर दी तो उसी बड़ी फैक्ट्री के से रिलेटेड और तमाम प्रकार की फैक्ट्रियाँ उसके आसपास आ जाएंगी। जैसे आपने अगर कोई स्कूल खोला तो स्कूल के आगे चाय समोसे की दुकान आपकी आ जाएगी तो वो चलेगी, ठीक है। स्कूल के सामने आपकी जो लड़कों के लिए सामान वगैरह होता है वो चलेगा। इसी तरीके से अगर कहीं पर कचहरी वगैरह खोली जाती है तो वहाँ पर भी चाय समोसे की कई सारी दुकानें हो जाती हैं। तो ये सब भी एक प्रकार से विकास ध्रुव होता है कि भाई अगर एक बड़ा उद्योग खुलता है तो उसके आसपास बहुत सारे छोटे बड़े उद्योग जो होते हैं वो प्रभावित होते हैं और अच्छे तरीके से वहाँ पर एक ध्रुवीकरण हो जाता है। तो विकास ध्रुव का एक प्रकार से जो सिद्धांत है उसको दिया किसने था, आगे हम इसको समझेंगे। विकास ध्रुव का सिद्धांत, अगला प्रश्न है विकास ध्रुव सिद्धांत। विकास ध्रुव सिद्धांत को दिया 1955 ईस्वी में फ्रांस के एक क्षेत्रीय अर्थशास्त्री हैं, उनका नाम है फ्रांकोइस पेरोक्स। उन्होंने उन्होंने विकास ध्रुव सिद्धांत विकसित किया और वे आर्थिक विकास की घटना और संरचनात्मक परिवर्तन की प्रक्रिया से बड़े चिंतित हुआ करते थे एक समय था। और उन्होंने यह समझाने का प्रयास किया फ्रांकोइस पेरोक्स ने कि आर्थिक विकास जो होता है, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट की आधुनिक प्रक्रिया कैसे संतुलित करी जाए, कैसे संतुलित विकास की स्थिर अवधारणा से भटकती है, उस चीज़ पर उन्होंने विकास मतलब ध्यान दिलाया। उनकी दलीलें और उनके जो इनोवेशन यानी नवाचार जो थे, उन नवाचारों और बड़े पैमानों पर जो फर्म, फर्म माने होता है कंपनी या उद्योग, तो बड़े बड़े फर्मों या बड़े बड़े मतलब कि बड़े पैमाने पर जो उद्योग थे या फर्म थे, उनकी भूमिका के बारे में शुम्पीटर के सिद्धांतों पर आधारित मतलब उनकी जो चीज़ें थीं वो थी। शुम्पीटर एक अर्थशास्त्री हैं, उन्हीं उनके सिद्धांतों पर इन्होंने काम किया और विकास ध्रुव मॉडल दिया। विकास ध्रुव मॉडल की कुछ मान्यताएं हैं, आपसे पूछी जा सकती हैं। विकास ध्रुव मॉडल की पहली मान्यता यह है कि असंतुलित विकास होता है इसका। आर्थिक विकास हर जगह नहीं बल्कि कुछ अनुकूल स्थानों पर ही होता है। कुछ अनुकूल स्थान ही होते हैं जो कि विकास, किसी भी विकास के लिए अच्छे माने जाते हैं। और आप मान लीजिए कि हर जगह आप सोचे कि भाई फैक्ट्री में स्थापित करूंगा, उद्योग स्थापित करूंगा तो हमारा उसका विकास होगा, ऐसी नहीं है। तो असंतुलित विकास होता है इसका। दूसरी बात, बाह्यताएं।
विकास ध्रुव में सकारात्मक आर्थिक बाध्यताएं होती हैं, इसीलिए विकास ध्रुव के भीतर स्थित कोई भी फर्म या कोई भी उद्योग कुछ ऐसे लाभों का अनुभव करेगी जो उसने विकास ध्रुव के बाहर अनुभव नहीं किए होंगे। तो ये होता है दूसरी मान्यता। तीसरी मान्यता ये है कि सामूहिकरण की। समूहन एक शहर में बहुत सारी फर्म यानी कंपनी, उद्योग और आवासीय क्षेत्रों के संचय की एक प्रक्रिया होती है। तो समूहीकरण से क्या होता है, समूह अगर एक आप बनाओगे तो उसके आसपास तमाम प्रकार के जो होंगे उद्योग वो ऑटोमेटिक आ जाएंगे। तो जो है बहुत सारी फर्म, उद्योग, आवासीय क्षेत्र के संचय की एक प्रक्रिया होती है समूहन, ठीक है, एक शहर में, तो वो भी विकास ध्रुव के सिद्धांत पर ही फॉलो होती है। इसके अलावा अगला सिद्धांत है आगे और पीछे के संबंध। विकास ध्रुव का अपने भीतरी इलाकों के साथ आगे और पीछे के संबंध हैं। बैकवर्ड लिंकेज का तात्पर्य उत्पादकों द्वारा भीतरी इलाकों के विकास या भीतरी इलाकों में विकास ध्रुव तक कच्चे माल और प्राथमिक वस्तुओं की आपूर्ति से होता है कि भाई अगर कच्चे माल की आपूर्ति और प्राथमिक वस्तुएं मिलती जाएंगी फैक्ट्री को तो फैक्ट्री बहुत आगे जाएगी और विकास ध्रुव वहीं पर केंद्रित हो जाएगा। फॉरवर्ड लिंकेज का तात्पर्य विकास ध्रुव द्वारा या तो भीतरी इलाकों या अन्य क्षेत्रों में तैयार होने तैयार उत्पादों की बिक्री से था कि भाई प्राथमिक उत्पाद मिलेंगे उतना ज़्यादा अच्छा चीज़ बनेगा और उतना ज़्यादा बिक्री होगा। तो यही सब है विकास ध्रुव। आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। ग्यारह नंबर प्रश्न है भैया, क्या प्रश्न है? संतुलित क्षेत्रीय विकास के बारे में बताएं। तो विश्व के कुछ ही राष्ट्र ऐसे हैं जिसकी प्रति व्यक्ति वास्तविक आय जो है वह अत्यधिक है। प्रति व्यक्ति आय क्या होती है? जैसे मान लेते हैं किसी देश में दस हज़ार लोग रहते हैं, ठीक है। अब दस हज़ार लोगों में से एक व्यक्ति, मान लेते हैं दस हज़ार लोग रहते हैं और एक साल में एक लाख रुपया या मान लेते हैं कि बीस हज़ार रुपया या तीस पचास हज़ार मान लें, चलें पचास हज़ार रुपये जो हैं एक साल में सभी लोग कमाते हैं, ठीक है, पचास हज़ार रुपये। अब आपको निकालना ये है कि पचास हज़ार रुपये अगर ये लोग कमाते हैं तो एक प्रकार से दस हज़ार लोग हैं या एक हज़ार लोग मान लीजिए, इसको काट दीजिए जीरो, एक हज़ार लोग किसी देश में रहते हैं, मान लेते हैं, मानने में कुछ जाता नहीं है, एक हज़ार लोग कोई देश की जनसंख्या नहीं, लेकिन मान लेते हैं एक हज़ार लोग किसी देश के क्या हैं, नागरिक हैं एक हज़ार लोग। पचास हज़ार रुपया एक प्रकार से पूरा देश मिल करके कमाता है या पूरा सेवाएं और इन सभी को जोड़ें तो पचास हज़ार रुपये जो है आता है। तो इसको भाग करेंगे एक हज़ार से तभी तो निकलेगा, तो तीन जीरो से तीन जीरो काट दिया, यानी एक व्यक्ति जो है कितना रुपया कमा रहा है, पचास रुपया कमा रहा है। तो पचास रुपया क्या है, पचास रुपया प्रति व्यक्ति आय है, ठीक है। क्या है, एक रु-, एक व्यक्ति कितने रुपये उस देश में रह करके कमाता है वही होता है प्रति व्यक्ति आय। क्लियर, समझ में आ रहा है?
बताइएगा भैया सभी लोग। संतुलित क्षेत्रीय विकास समझ में आ रहा है? तो ये होता है आपका प्रति व्यक्ति आय। अब प्रति व्यक्ति आय जो होता है वही उसी यहीं पर आया था, इसलिए मैंने इसको बता दिया। तो विश्व के कुछ राष्ट्र ऐसे हैं जिनकी प्रति व्यक्ति आय वास्तविक आय अत्यधिक है, यानी ज़्यादा है, तथा जो विकास की उच्च स्तरीय अवस्थाएं हैं उनमें प्रविष्ट हो चुके हैं। दूसरी ओर देशों का बहुत बड़ा समूह ऐसा है जिसमें प्रति व्यक्ति आय वास्तविक आय से बहुत कम है और जो विकास की निम्न स्तरीय अवस्थाओं को भी पार नहीं कर पा रहे हैं। तो अविकसित जो देश हैं एवं अल्प विकसित जो देश हैं में उन देशों में यह अंतर निरंतर विद्यमान ही नहीं है, बल्कि इस अंतर में लगातार बढ़ोतरी हो रही है कि जो देश विकसित हैं या धनी हैं वो और धनी होते जा रहे हैं, जो गरीब हैं वो और गरीब होते जा रहे हैं, चूँकि कर्जा लेते हैं और उसके कारण से और गरीब होते चले जा रहे हैं। यही क्षेत्रीय असंतुलन होता है कि भाई एक देश तो एकदम से खूब आगे चला गया, किसी देश की प्रति व्यक्ति आय एक हज़ार दो हज़ार रुपये प्रति मतलब कि प्रति व्यक्ति आय है, और वहीं पर एक दूसरे देश है उसकी प्रति व्यक्ति आय दसों रुपया नहीं है और उससे नीचे भी है। तो फिर क्या होता है, प्रति व्यक्ति आय में अगर बढ़ोतरी घटोतरी होती है, अंतर देखने को मिलता है, तो यही अंतर संतुलित क्षेत्रीय विकास कहलाता है, यही क्षेत्र का असंतुलन कहलाता है, क्षेत्रीय असंतुलन कहलाता है। इसी को संतुलित करना ही एक प्रकार से क्षेत्रीय विकास होता है। क्लियर? तो क्षेत्र में आप देखते हैं कोई ज़्यादा धनी देश है, कोई कम धनी देश है, और ऐसी स्थिति में तो ये आपका यही क्षेत्रीय संतुलन को बनाना होता है, यही जो बीच का गड्ढा होता है, इसी बीच के गड्ढे को पाटना होता है जो अमीरी और गरीबी का होता है। कोई देश बहुत ज़्यादा विकसित है, कोई अल्प विकसित है, कोई अविकसित है, कोई अति विकसित है, तो उन्हीं अति विकसित, अविकसित और अल्प विकसित देशों को विकसित बनाने की प्रक्रिया संतुलित क्षेत्रीय विकास कहलाती है। आगे देखिए बारह नंबर प्रश्न है, फ्रीडम का केंद्र परिधि मॉडल बताएं। फ्रीडम का केंद्र परिधि मॉडल क्या होता है? केंद्र परिधि मॉडल, केंद्र होता देखिए एक होता है ये, ये वृत्त है, ये वृत्त का केंद्र होता तो ये होता है केंद्र, और ये होती है परिधि वृत्त की, ये जो किनारे किनारे है। तो ये इसी प्रकार के एक वृत्त के भांति उन्होंने पूरे के पूरे अर्थव्यवस्था को समझ करके केंद्र और परिधि मॉडल दिया है फ्रीडमैन महोदय ने। देखते हैं क्या है। फ्रीडमैन महोदय के अनुसार किसी भी क्षेत्र का विकास, कोई भी क्षेत्र है उसका विकास वहाँ के विकसित केंद्र तथा अविकसित परिधि के परस्पर संबंधों पर निर्भर करता है। यानी जो केंद्र होगा वह विकसित होगा और अविकसित क्या होगी, परिधि जो होगी अविकसित होगी। यानी कोई एक एरिया ऐसा होगा जो कि बहुत ज़्यादा विकसित है और कुछ एरिया ऐसे लगभग अधिकतर एरिया होंगे जो अविकसित होंगे, तो उन्हीं के परस्पर संबंध को एक प्रकार से उसी पर निर्भर करता है विकास। और फ्रीडमैन कहते हैं कि कुछ क्षेत्र कुछ अनुकूल कारणों से तेज़ी से विकसित हुए हैं और विकास के केंद्र में बन गए हैं, यानी कि जो एरिया बहुत ज़्यादा विकसित हुए हैं वो बीच में आकर यानी केंद्र में हो गए हैं, और जो एरिया विकसित नहीं हुए हैं वो परिधि पर घूम रहे हैं, और इन केंद्रों की परिधि अविकसित क्षेत्र रह गई है।
प्रादेशिक विकास हेतु जितना महत्व आर्थिक आधार का है उतना ही महत्व विभिन्न क्रियाओं के अंतर संबंधों का है। यानी ये केंद्र परिधि मॉडल हो गया, केंद्र का तो विकास ज़्यादा हो गया लेकिन परिधि का विकास नहीं हुआ। ये है फ्रीडमैन का केंद्र केंद्र परिधि मॉडल जो कि विकास से रिलेटेड है। तेरह नंबर प्रश्न है लैंगिक समानता। लैंगिक समानता क्या है भैया? लैंगिक समानता का मतलब सीधा सीधा होता है महिला और पुरुष से। लैंगिक समानता से से महिलाओं और पुरुषों के विभिन्न क्षेत्रों में विकास के स्तर पर समानता से होता है। लैंगिक समानता की अगर बात करें तो विकासशील क्षेत्रों में लगभग दो तिहाई देशों ने प्राथमिक शिक्षा में लिंग समानता हासिल की है कि महिला और पुरुष में कोई भेद नहीं होगा। छियालीस देशों में अब राष्ट्रीय संसद में कम से कम एक कक्ष में महिलाएं तीस प्रतिशत से ज़्यादा सीटों पर बैठी रहती हैं। कृषि क्षेत्र के बाहर भुगतान किए गए रोजगार में महिलाओं का अनुपात 1990 में 35 परसेंट से बढ़कर के 2016 तक आप देखेंगे 42 परसेंट हो गया है। तो ये सब बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है, महिलाओं को उच्च अधिकार मिल रहा है, जो काम पुरुष कर रहे हैं वो काम आज महिलाएं भी कर रही हैं। तो फिर क्या हो रहा है, लैंगिक समानता आज आपको देखने को मिलती है। और यही लैंगिक समानता किसमें आपको देखने को मिलती है, विकास के मॉडल में भी देखने को मिलती है। और आर्थिक विकास, सामाजिक विकास, राजनीतिक विकास, जैसे से ये सब विकास हुए हैं हर एक क्षेत्रों में, चाहे समाज की बात मैं कर लूँ, चाहे राजनीति की बात कर लूँ, चाहे इकोनॉमिक्स की बात कर लूँ, चाहे संस्कृति की बात कर लूँ, चाहे धर्म की बात कर लूँ, हर एक क्षेत्र में महिलाओं की स्थिति जो है पहले की तुलना में बहुत उच्च हुई है और होनी भी चाहिए। ठीक है, तो यही होती है लैंगिक समानता। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। चौदह नंबर प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक के बारे में कुछ बताएं। संयुक्त राष्ट्र संघ विकास कार्यक्रम, जिसको यूएनडीपी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, यूएनडीपी संयुक्त राष्ट्र संघ विकास कार्यक्रम, ठीक है, यूनाइटेड नेशन Development Programme इसको बोलते हैं। तो ये एक प्रकार से मानव विकास सूचकांक की अगर बात की है तो इसके तत्वावधान में, इसी के अंडर में आर्थिक विकास के मापक के रूप में वर्ष 1990 से विश्व के सदस्य देशों के मानव विकास सूचकांक की गणना की जाती है। मानव विकास सूचकांक जो होता है मानव के विकास को मापता है, नापता है, और इसकी अवधारणा इस आधारभूत परिकल्पना पर आधारित है कि किसी राष्ट्र के निवासी ही उस राष्ट्र की वास्तविक संपत्ति होती है। मानव विकास सूचकांक जो है ये कहता है या मानता है कि भाई जो मनुष्य होता है, जो निवासी होते हैं वहाँ के, वही उस राष्ट्र की संपत्ति या वास्तविक संपत्ति होते हैं। और आर्थिक विकास का मूलभूत उद्देश्य हो ऐसा, मतलब मूलभूत उद्देश्य एक ऐसा वातावरण तैयार करना होता है जिससे लोग लंबे समय तक स्वस्थ रहें और सुखी जीवन का आनंद उठा सकें। जब लोग स्वस्थ रहेंगे तो वो कमाएँ खाएंगे और वो सुखी रहेंगे, खुशी रहेंगे। तो मानव विकास सूचकांक जो है इसी बात पर फोकस करता है कि वहाँ पर जनसंख्या कितनी और जनसंख्या कर क्या रही है। उसी जनसंख्या को खुशहाल बनाने के लिए कई प्रकार के कार्यक्रम यूएनडीपी के द्वारा चलाए जाते हैं समय समय पर, ठीक है। ये विश्व का एक संगठन है, पूरे संसार के देशों पर ये काम करता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है विकास का अर्थ और परिभाषा बताएं। तो विकास एक जटिल, व्यापक और सापेक्ष संकल्पना है जिसकी सर्वस्वीकृति परिभाषा देना सहज नहीं है। क्योंकि सभी कोई अगर आप कोई एक परिभाषा देंगे विकास की तो विकास की परिभाषा एक परिभाषा नहीं हो सकती। विकास अपने आप में एक बड़ा शब्द है और व्यापक शब्द है। इसकी परिभाषा देना विद्वानों के हिसाब से दे, जो विद्वान देगा तो अपने अपने हिसाब से देगा, यानी एक कठिन काम होता है विकास की परिभाषा को देना। अर्थशास्त्रियों ने समय समय पर भिन्न भिन्न आधारों को दृष्टिगत रखते हुए विकास को समझने का या समझाने और परिभाषित करने का बड़ा सफल प्रयास किया है। और विकास की प्रक्रिया को आर्थिक और गैर आर्थिक तत्व महत्वपूर्ण ढंग से प्रभावित करते हैं। विकास जिसे प्रायः आर्थिक विकास के रूप में परिभाषित किया जाता है, उसकी परिभाषा निम्न तरीके से दी जा सकती है। आर्थिक विकास जानते हैं क्या है? आर्थिक विकास वह सतत प्रक्रिया है, यानी सस्टेनेबल प्रक्रिया है, यानी कि हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है विकास, जिसके अंतर्गत क्या होता है, देश में उपलब्ध समस्त संसाधनों का, जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं अपने देश में, उन सभी संसाधनों का कुशलतापूर्वक विदोहन करना होता है, जिसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय में निरंतर और दीर्घकालीन वृद्धि होती रहती है। आर्थिक विषमता में कमी आती है और जन सामान्य के जीवन और स्तर में, अब जीवन स्तर और कल्याण में बढ़ोतरी होती है। ये होता है आर्थिक विकास, ठीक है, और यही होता है विकास। ये परिभाषा बिल्कुल सटीक है, बिल्कुल अच्छी परिभाषा है विकास की। और कि आर्थिक विकास क्या है, एक सतत प्रक्रिया होती है जो कि क्या करती है, अपने देश में जो उपलब्ध संसाधन होते हैं उनका कुशलतापूर्वक और उचित मात्रा में दोहन करना होता है, जिसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय आय संतुलित रह सके, प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय ये निरंतर बढ़ती रहे, दीर्घकाल तक बढ़ती रहे, आर्थिक विषमता में कमी आएगी इससे और सभी जीवन का जो होगा वो कल्याण होगा। यही होता है आपका आर्थिक विकास। सोलह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न बड़ा ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, देखेंगे सभी लोग। सोलह नंबर प्रश्न, विकसित अर्थव्यवस्थाएं क्या है? विकसित अर्थव्यवस्थाओं की बात की जाए तो ऐसी अर्थव्यवस्थाएं जो आर्थिक रूप से संपन्न हैं तथा विकास के उच्चतर स्तर को प्राप्त किए रहती हैं, विकसित अर्थव्यवस्थाएं कहलाती हैं। मतलब आर्थिक रूप से संपन्न होती हैं ऐसी अर्थव्यवस्थाएं, विकास के जो स्तर होता है, जो मानदंड होता है, उन पर खरी उतरती हैं, उन पर पूर्ण रूप से खरी उतरती हैं, तो वो होती हैं विकसित अर्थव्यवस्थाएं। अस्थायी आर्थिक वृद्धि एवं सुरक्षा वाली अर्थव्यवस्थाएं विकसित अर्थव्यवस्थाएं कहलाती हैं। उन्नत टेक्नोलॉजी यानी कि उन्नत तकनीकी और संरचना वाली अर्थव्यवस्था विकसित अर्थव्यवस्था बन जाती है।
और इन देशों में आर्थिक विकास के सभी जो है अभिसूचक ऊंचा सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जो उनकी जो जीडीपी होती है, ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो होता है, यानी सकल घरेलू उत्पाद उसी को बोलते हैं जीडीपी, उनकी हमेशा हाई रहती है, बढ़ी रहती है। ऊंची प्रति व्यक्ति आय रहती है, जो प्रति कैपिटा इनकम होती है उनकी, हर व्यक्ति का जो इनकम होती है बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए प्रति व्यक्ति आय भी वहाँ की उच्च होती है। प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा होगी तो उसके अलावा क्या होगा, लोग धंधे करेंगे, लोग उद्योगों में बढ़ेंगे, पैसा ज़्यादा होगा तो टैक्स लोग ज़्यादा देंगे, देश आगे बढ़ेगा। ऊंचा औद्योगिकरण होगा, खूब ज़्यादा उद्योग होंगे, सबल अवसंरचना बनेगी और उन्नत रहन सहन का स्तर होगा। आवश्यक रूप से ये सारी चीज़ें वहाँ पर विद्यमान रहती हैं। ऐसी अर्थव्यवस्था को हम विकसित अर्थव्यवस्था कहते हैं। अब अगला नंबर है आपका अल्प विकसित। अल्प माने होता है कम, अल्प माने होता है कम विकसित, यानी कि कम विकसित अर्थव्यवस्था कौन सी है, यानी कि जिसका विकास अभी उतना नहीं हुआ है। अल्प विकसित अर्थव्यवस्थाओं की बात की जाए तो विकसित अर्थव्यवस्थाओं के विपरीत विश्व में ऐसे भी देश हैं जहां नागरिकों को भरपेट भोजन भी प्राप्त नहीं हो पाता है, पहनने के कपड़े सीमित मात्रा में ही मिल पाते हैं, उनका जीवन स्तर बहुत नीचा है। यहाँ बेरोजगारी और अशिक्षा जो है बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में है और इसे अल्प विकसित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। प्रोफेसर रेगनर नक्स महोदय कहते हैं कि अल्प विकसित देश वे देश हैं जहां जनसंख्या और प्राकृतिक साधनों को देखते हुए विकसित देशों की तुलना में पूंजी का अभाव होता है, पैसा रुपया नहीं होता है, ना ही संसाधन उतने अच्छे होते हैं, संसाधन होते भी हैं तो उनको निकालने की ट्रिक नहीं पता होती है, ठीक है। यही सब चीज़ें होती हैं वहाँ पर, तो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था कहलाती है। भारतीय योजना आयोग की दृष्टि में अगर देखें अल्प विकसित की परिभाषा, तो भारतीय योजना आयोग कहता है कि एक अल्प विकसित अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें मानवीय शक्ति का अल्प उपयोग, यानी जो मानवीय शक्ति है, श्रम जो लोग करते हैं उनका कम उपयोग हो सकता है या अनुपयोग एक और प्राकृतिक साधनों का समुचित उपयोग ना होने की स्थिति में होता है, और दूसरी ओर जो है वो मानव श्रम अपना उपयोग सही तरीके से नहीं कर पाता है। या तो संसाधन है उस देश में और उस संसाधनों का जो है विदोहन सही तरीके से नहीं हो पा रहा है, या फिर संसाधन हैं भी और उसके बाद मनुष्य के जो मतलब कि जो चाल ढाल है वो आलसी टाइप की है तो भी दिक्कत आती है। तो ये होती है अल्प विकसित अर्थव्यवस्था। और एक होती है विकासशील अर्थव्यवस्था। विकासशील अर्थव्यवस्था से भारत जो है विकासशील है, इसमें लगातार डेवलप हो रहा है और खास करके भारत अब विकसित देशों की श्रेणी की बराबरी कर चुका है, लेकिन अभी भारत ने अपनी अभी घोषणा नहीं करी कि मैं विकसित हूँ, ठीक है। लेकिन अमेरिका ये मानता है कि भारत भी अब विकसित हो चुका है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिएगा अट्ठारह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अठारह नंबर प्रश्न में मृदा संसाधन के बारे में कुछ बताएं। मृदा माने होता है मिट्टी या माटी, संसाधन माने होता है आपका क्या होता है संसाधन माने? संसाधन मतलब होता है जो आ, माटी जो हमकी आ, क्या मिली है, हमको मिली है, संसाधन है जिससे हमको आ, भोजन मिलता है, अन्न जल हमको मिलता है भूमि से। तो मृदा जो होती है मानव की विभिन्न गतिविधियों जैसे कि कृषि करने में उपयोगी होती है, पशुपालन में, बागवानी इत्यादि के लिए आधार प्रदान करती है।
उपजाऊ मृदा मानव सभ्यता और विकास के लिए हमेशा से आकर्षण का स्रोत रही है। जहाँ की मिट्टी बहुत ज़्यादा उर्वरक है वहाँ पे के वहाँ की अर्थव्यवस्था भी विकसित या विकासशील अर्थव्यवस्था होती है, ठीक है। और प्रकृति का यह दुर्लभ उपहार है। प्रकृति ने आपको बिना पैसे का जो है मिट्टी दे रखी है, माटी दे रखी है, भूमि दे रखी है। मृदा अपरदन और निम्नीकरण के द्वारा जोखिम में मृदा पड़ जाती, कभी कभी मिट्टी की उर्वरक क्षमता क्षीण हो जाती है। जब मृदा कट करके ऊपर की परत उसकी बह जाती है तो मृदा के कट करके बहने को मृदा अपरदन कहते हैं। निम्नीकरण का मतलब होता है कि जो मिट्टी की क्वालिटी है उसमें कमी आ जाए, उर्वरक क्षमता में कमी आ जाए। ये कमी इसलिए आती है क्योंकि क्या होता है, कभी कभी पशु चारण बहुत हो जाता है, कभी कभी जो है बारिश हो जाती है तो ऊपरी परत कट करके बह जाती है मिट्टी की, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि आप बहुत ज़्यादा डाई यूरिया खाद का प्रयोग कर देते हैं, इसके कारण से क्या होता है मिट्टी की उर्वरक क्षमता धीरे धीरे पहले तो खूब अच्छी होगी, उसके बाद में फिर क्षीण होती चली जाती है। और कभी कभी क्या होता है कि आप बहुत ज़्यादा फसलें लगातार एक बार बो देते हैं, ठीक है, और खेत को जो है आराम करने का मौका नहीं देते हैं, तो फिर उस स्थिति में भी जो आपकी मिट्टी होती है उसकी क्वालिटी कम हो जाती है और वो मरुभूमि में कन्वर्ट हो जाती है, यानी मरुस्थल में बदलने लगती है। तो इसी को निम्नीकरण कहते हैं। तो प्रकृति का दुर्लभ उपहार है। कभी कभी मृदा अपरदन जब अधिक हो जाता है, निम्नीकरण के द्वारा तमाम प्रकार की जोखिम होती है मिट्टी में, और तेज़ी से बंजर भूमि बदल रहा है, बड़े पैमाने पर वन विनाश हो रहा है। भूमि के वाणिज्यिक उपयोगों ने मृदा यानी मिट्टी के ढांचे में असंतुलन उत्पन्न कर दिया है, क्योंकि मृदा के निर्माण और उससे उनकी नवीनी या नवीकरण योग्यता और पुनः स्थापन को काफ़ी लंबा समय चाहिए, और इसीलिए मृदा संरक्षण और उसकी प्राकृतिक उर्वरक शक्ति को बनाए रखने की अत्यंत आवश्यकता इस समय बनी हुई है। तो ये होती है आपकी मृदा संसाधन। मृदा संसाधन आज खतरे में है, संकट में है, कृपया उसको बचाएं और जितना हो सके डाई यूरिया खाद का कम प्रयोग करें। और खेतों को अगर चार पाँच साल लगातार बोते हैं तो एक छः सात महीने के लिए कभी परती छोड़ करके जुतवा करके छोड़ दें, इससे मिट्टी की उर्वरक क्षमता जो होती है बनी रहती है, ठीक है। और मेड़बंदी कर दें ताकि क्या हो, मिट्टी कट करके बहे ना बारिश में, या ऐसी चीज़ें आपको करनी चाहिए जिससे क्या होता है कि आपकी जो मिट्टी मिट्टी की उर्वरक क्षमता होती है क्षीण नहीं हो पाती। उन्नीस नंबर प्रश्न, जल संसाधन क्या है बताएं। जल संसाधन तो जीवन को दीर्घकालीन आधार पर विकसित करने और बल प्रदान करने के लिए सर्वाधिक मूलभूत आवश्यकता जल की उपलब्धता है। जलम जीवनम, और सभी पारिस्थितिकी तंत्रों का केंद्र है जल। अधिकांशतः प्रारंभिक मानव सभ्यताएं जल संसाधनों, विशेष रूप से उपजाऊ नदी घाटियों के समीप ही विकसित हुई हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, मोहनजोदाड़ो, मिस्र की सभ्यता, ठीक है, दजला फरात की नदी के बीच में मेसोपोटामिया की सभ्यता, ऐसे तमाम प्रकार की सभ्यताएं हुई हैं। जो सभ्यताएं आप देखेंगे चीन की सभ्यता से लेकर के मिस्र की सभ्यता, भारत की सभ्यता से लेकर के अरब की सभ्यताएं सब की सब नदी घाटियों में ही विकसित हुई हैं। चूँकि जल बहुत उपयोगी होता है, जलम जीवनम, जल के बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता और जल के बिना कृषि, कोई भी उद्योग जल के बिना संभव नहीं है। मानवीय क्रियाओं जैसे कि सभ्यताओं और बस्तियों दोनों के लिए जल अनिवार्य तत्व होता है और जल को विभिन्न प्रकार के उद्देश्यों जैसे कि बिजली उत्पादन के लिए भी जल का प्रयोग किया जाता है, सिंचाई के लिए जल का उपयोग होता है, घरेलू और औद्योगिक उपयोगों के लिए इस्तेमाल जल का किया जाता है। और इसके अलावा स्थानीय क्षेत्र को स्वच्छ और हरित रखने के लिए जल का उपयोग होता है, पेड़ पौधों को सींचने के लिए होता है। इसके अलावा खुद पीने के लिए जल की उपयोगिता होती है। जल के दुरुपयोग से जल की कमी उत्पन्न इस समय हो रही है। जल प्रदूषण की बीमारियाँ, जल प्रदूषण बढ़ रहा है, उससे बीमारियाँ बहुत सारी फैल रही हैं। भिन्न भिन्न देशों में आप देख रहे हैं क्षेत्रों में सूखा और बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। कभी किसी एरिया में सूखा पड़ता है तो कभी किसी दूसरे एरिया में वहीं पर बाढ़ आई रहती है। इसलिए जल का प्रबंध जीवन की अनिवार्य आवश्यकता होती है। वुडलैंड आयोग आया, उसने कहा कि विकास की प्रक्रिया वह प्रक्रिया जिसमें वर्तमान की आवश्यकताएं बिना भावी पीढ़ी की क्षमता, योग्यताओं योग्यताओं की समझौता किए बिना पूरी कर दी जाती है, तो ये होता है विकास। ठीक है, ये होता है आपका सतत विकास या होता है एक प्रकार से, तो ये सतत विकास की परिभाषा दी गई। हालांकि जल ये परिभाषा थोड़ा सा यहाँ पर मतलब सतत विकास की दे दी गई है, हालांकि ये भी ध्यान रखेंगे। आगे देखिएगा, बीस नंबर प्रश्न है, स्थानीय संसाधन क्या है? जल संसाधन या मृदा संसाधन आपको समझ में आ गया होगा। आप समझे स्थानीय संसाधन क्या होता है। स्थानीय संसाधन की अगर मैं बात करूं, बताइएगा स्थानीय संसाधन क्या है। स्थानीय समस्याओं को हल खोजने और साथ ही विकास के उद्देश्य के लिए हमें स्थानीय संसाधनों के बारे में जानकारी मिलती है या होनी चाहिए, जैसे कि भूमि, मृदा, जल, वन, पशु, अन्य जीव जंतु, खनिज, ये सब क्या हैं, किसी एक क्षेत्र के प्राकृतिक संसाधन हैं और इन्हीं को स्थानीय संसाधन कहा जाता है। और इसी तरह से मानव उन, उसका शैक्षणिक स्तर पर मानवीय अनुक्रियाओं, कौशल, स्वच्छ मतलब स्वास्थ्य दर्जा इत्यादि मानवीय संसाधनों के अंतर्गत आते हैं। तो स्थानीय संसाधन जो होते हैं यही सब होते हैं, भूमि, मृदा, जल, वन, पशु, जीव जंतु, खनिज, ये सब होते हैं आपके स्थानीय संसाधन। और मानवीय संसाधनों में आपका स्वास्थ्य, आपका कौशल, आपकी मानवीय अनुक्रियाएं, आपका शैक्षणिक स्तर और आपका एक प्रकार से माइंड लेवल, मेंटल लेवल, ये सब आपके मानवीय संसाधन हैं। क्लियर? आगे देखिए, इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है भैया इक्कीस नंबर, मिर्डल मॉडल क्या है? मिर्डल मॉडल, मिर्डल महोदय ने विकास का मॉडल राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समतलों पर प्रादेशिक असमानताओं के आधार पर बनाया और इस मॉडल के में उनके उसने अति निर्यात एवं प्रसारण प्रभावों की धारणा का प्रयोग किया। मिर्डल कहते हैं कि प्रादेशिक असमानताओं का मुख्य कारण अल्प विकसित देशों में, यानी जो भी अभी विकसित नहीं है या कम विकसित देश हैं, उनमें प्रबल अनिवार्य अति निर्यात, अति निर्यात मतलब होता है खरीदारी, ठीक है, सॉरी बेच मतलब बेचने, अति निर्यात मतलब होता है बेचना और आयात मतलब होता है खरीदना। तो प्रबल अति निर्यात प्रभाव एवं दुर्बल प्रसरण प्रभाव माने जाते हैं। मतलब कि जो अल्प अति या अल्प विकसित जो देश हैं वो इसीलिए अल्प विकसित हैं या इसीलिए वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं क्योंकि वहाँ पर चीज़ें उत्पादित नहीं होती हैं, और जब चीज़ें उत्पादित नहीं होती हैं तो वो लोग बेचते नहीं कुछ चीज़। जब कोई चीज़ बेचेंगे नहीं तो उनको विदेशी मुद्रा नहीं प्राप्त होगी, और जब विदेशी मुद्रा नहीं प्राप्त होगी तो उनकी जो एक प्रकार से जो जीडीपी है उसमें इंक्रीज़ नहीं होगा, ठीक है, जीडीपी नहीं बढ़ेगी तो प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी नहीं होगी और वो देश गरीब रहेगा, यानी अल्प विकसित बना रहेगा। ये बात इसमें बताई गई। इसके अलावा असमानताओं के विषय में प्राचीन सैद्धांतिक मान्यताएं पूर्ण रूप से गलत हैं, क्योंकि जब भी संतुलन कुछ क्रिया विशेषज्ञों अथवा कारण विशेषों के कारण भंग हो जाता है तो तुरंत कुछ ऐसी प्रक्रियाओं का भी जन्म हो जाता है जो संतुलन की पुनः प्राप्ति की व्यवस्था करती हैं। इस ऐसा नहीं कि भाई एक चीज़ के ख़त्म हो जाने से सारी चीज़ खत्म हो जाती है, एक व्यक्ति जाएगा दूसरा आएगा, एक व्यवस्था जाएगी दूसरी आएगी, ठीक है। प्राचीन विश्लेषण में गैर आर्थिक तत्वों को कोई विशेष महत्व नहीं दिया गया था। वास्तविकता यह है कि विभिन्न सामाजिक तत्वों का भी अर्थव्यवस्था में आर्थिक तत्वों के समान ही महत्व है, क्योंकि आर्थिक तत्वों की भांति इसमें या इनमें भी लगातार परिवर्तन होते रहते हैं और परिवर्तन के हिसाब से बदलना भी पड़ता है। देश में प्रादेशिक असमानता का कारण आर्थिक भिन्नता होता है। प्रदेश में जो लगातार भिन्नताएं हैं तमाम प्रकार की, कोई प्रदेश अमीर है, कोई गरीब है, और किसी में आर्थिक मॉडल ज़्यादा है, किसी में कम है, आर्थिक तंत्र किसी में ज़्यादा है, किसी में कम है, इसका जो उपयोग होता है, इसका जो चीज़ें होती हैं या इसकी जो एक प्रकार से भिन्नताएं होती हैं, ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था से संबंधित रहती हैं और लाभ के उद्देश्य से चलाई जाती हैं। वे क्षेत्र विकसित हो जाते हैं जो कि लाभ के उद्देश्य से चलाए जाते हैं तथा अन्य क्षेत्र अल्प विकसित रह जाते हैं जो कि एक प्रकार से लोक कल्याण के लिए चलाए जाते हैं। तो देखिए, इसीलिए देखते हैं समाजवादी देश जो होते हैं पीछे रह जाते हैं और लोक कल्याणकारी चूँकि वो भावना रखते हैं, जबकि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के देश होते हैं वो हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं, चूँकि वो लोग पैसे पर काम करते हैं, वो लाभ देखते हैं बस। प्रोफेसर मिर्डल का कहना है कि यदि बात बाजार शक्तियों पर छोड़ दी जाए तो उन्हें किन्हीं नीति हस्तक्षेपों से अवरुद्ध ना किया जाए तो समस्त आर्थिक सतत सक्रियाएं विकासशील अर्थव्यवस्था को औसत से अधिक प्रतिफल प्रदान करेंगी। ये मिर्डल, प्रोफेसर मिर्डल का कहना है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से अल्प विकसित देशों में प्रबल अति निर्यात प्रभावी हो सकते हैं। मिर्डल का मत है कि व्यापार धनी तथा प्रगतिशील प्रदेशों के पक्ष में आधारभूत पक्षपात लेकर के तथा कम विकसित देशों के प्रतिकूल परिचालन करता है। ये प्रोफेसर मिर्डल का मानना है। मतलब कि जो देश अमीर है वो अमीर होता चला जाता है और इसका कारण ये है कि उसके प्रभाव में ही एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे धनी और प्रगतिशील प्रदेशों में उसी के पक्ष में भी एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे तमाम प्रकार की सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि वो आगे बढ़ते जाते हैं और जो गरीब हैं वहाँ पर सिचुएशन ही क्रिएट नहीं हो पाती कि वो अमीर बन सके। इसी कारण से वो पीछे रह जाते हैं और कुछ क्षेत्र आगे बढ़ जाते हैं और लगातार आगे बढ़ते हैं, क्योंकि वो कोई क्षेत्र ऐसा जो कि लोक कल्याण पर काम करता है, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो कि किस पर काम करते हैं, आ, केवल लाभ पर काम करते हैं। तो जो लाभ पर काम करते हैं वो आगे बढ़ते हैं, जो लोक कल्याण पर इन सभी को ध्यान में रख करके आगे बढ़ते हैं तो वो पीछे रह जाते हैं। आगे देखिए, इसीलिए भारत जो है वो पूंजीपति और समाज दोनों अर्थव्यवस्थाओं को फॉलो करता है।
बाईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न स्वतंत्र भारत में नियोजन के बारे में कुछ बताएं। तो आज़ादी प्राप्त करने के पश्चात भारत में नियोजन प्रक्रिया प्रारंभ होती है और भारत सरकार के द्वारा मार्च 1950 ईस्वी में योजना की पूरी जिम्मेदार योजना मतलब योजना आयोग को सौंप दी जाती है। आयोग का क्षेत्र, कार्यक्षेत्र काफ़ी विस्तृत था। योजना आयोग जो आजकल आपको बता दूं कि योजना आयोग जो था, पहले योजना आयोग की अगर बात की जाए, प्राइम मिनिस्टर जो होता है उसका अध्यक्ष होता है योजना आयोग का, और ये पाँच साल पर आती थी, ठीक है। सबसे पहली बात, देश को भौतिक पूंजी और मानव संसाधनों की आवश्यकताओं का अनुमान लगाना और उनके संतुलित और प्रभावशाली उपयोग के लिए योजना बनाना, ये पहली योजना थी योजना आयोग की। इसके अलावा सभी महत्वपूर्ण कार्यक्रमों और परियोजनाओं को लागू करने की अनुमति देने से पूर्व उसकी समीक्षा कर लेना कि जो कार्यक्रम हम चलाने जा रहे हैं वो कहाँ तक सफल हो पाएगा, उसके बारे में सारी जानकारी पहले से इकट्ठा कर लें। इसके अलावा विकास में प्रयोग आने वाले संसाधनों का निर्धारण करना और उनका विभिन्न उपयोगों और उप, उपयोगकर्ताओं के बीच बंटवारा करना और उनकी प्रगति पर निगरानी रखना और समीक्षा करते रहना लगातार। तो ये चार पांच बिंदुओं पर अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आप योजना अच्छे तरीके से क्रियान्वित कर पाएंगे। स्वतंत्र भारत में योजना आयोग आया और उसने लगातार एक प्रकार से इनमें चीज़ें करती, मतलब योजना आयोग के द्वारा तमाम प्रकार की चीज़ें इसमें होती रही और तमाम प्रकार की योजनाएं बनाई जाती थी कि भाई एक प्लान बनाते थे कि भाई चार पाँच साल में हमको ये करना है और उसके बाद में चार पाँच साल में वो चीज़ें करते थे। पंचशील योजनाएं जो आई, मतलब जो पंचवर्षीय योजनाएं आई, वो सब योजनाएं इसी तरीके की योजनाएं थी जिनमें पहले एक लक्ष्य फिक्स किया जाता था और उसी लक्ष्य को पाने के लिए लगातार मेहनत की जाती थी। तेईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आर्थिक विकास के मापक के रूप में क्रय शक्ति समता विधि पर टिप्पणी लिखिए। फटाफट से आप बताएंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो क्रय शक्ति समता विधि यानी परचेजिंग पावर पैरिटी मेथड क्या है, जिसको पीपीपी बोलते हैं, पीपीपी मेथड। तो आर्थिक विकास के मापक के रूप में क्रय शक्ति समता या पीपीपी विधि का प्रयोग सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। वर्तमान में विभिन्न देशों के जीवन स्तर की तुलना करने के लिए विश्व बैंक इसी विधि का प्रयोग करता है। इस विधि के अंतर्गत किसी राष्ट्र के सकल घरेलू उत्पाद को उस देश में प्रचलित मुद्रा की यानी अमेरिकी डॉलर के संदर्भ में क्रय शक्ति के आधार पर व्यक्त किया जाता है। तो ये होता है आपका क्रय शक्ति समता विधि, यानी ये क्या होता है, वर्तमान में विभिन्न देशों के जीवन स्तर की जो तुलना है उसको करने के लिए विश्व बैंक इसी विधि का प्रयोग करता है, पीपीपी का। और इस विधि के अंतर्गत क्या किया जाता है, किसी राष्ट्र का जो सकल घरेलू उत्पाद है यानी जो जीडीपी है किसी देश की, उस जीडीपी में प्रचलित जो मुद्रा है यानी कि अमेरिकी जो डॉलर है, उस जीडीपी की तुलना अमेरिकी डॉलर से करी जाती है और अमेरिकी डॉलर से जब करी जाती है तो उसी क्रय शक्ति के आधार पर इसको व्यक्त करते हैं। तो वही उस निर्धारित हो जाता है और निकल जाता है कि भाई क्रय शक्ति कितनी है, क्रय शक्ति क्षमता कितनी है।
चौबीस नंबर प्रश्न है, प्रादेशिक नियोजन के लिए किस प्रकार की आर्थिक नीति को सुनिश्चित किया जा सकता है, स्पष्ट करें। तो अधिकतर विकासशील देशों में यह संभव है कि भूख और अकाल से निवारण के लिए जितनी अनाज की आवश्यकता होती है, बाजार कीमतों के आधार पर किसान उससे कम उत्पादन करे। बाजार प्रणाली की इन विकृतियों की संभावनाओं को देखते हुए ऐसा लगता है कि शायद इस प्रणाली से वांछित परिणाम प्राप्त ना हो। अतः एक ऐसी आर्थिक नीति की आवश्यकता है आज जो युक्तिमूलक, सुविचारित, सुसंगत और समन्वित हो। ऐसी नीति को नियोजन कहा जाता है। नियोजन का उद्देश्य वितरण असमानताओं को न्यूनतम रख करके राष्ट्रीय आय की संरचना को इष्टतम करते हुए अधिकतम राष्ट्रीय आय सुनिश्चित करना होता है, प्रति व्यक्ति आय को बढ़ाना होता है, जीडीपी को बढ़ाना होता है। तो इसीलिए नियोजन, प्रादेशिक नियोजन जो होता है आर्थिक नीति में मतलब आर्थिक नीति को सुनिश्चित ऐसे तरीके से करता है जिससे उसकी बढ़ोतरी हो सके। आर्थिक नीति ऐसी बनाई जाए जिससे क्या होता है, हमेशा आगे बढ़ सके चीज़ें। ओके, और इस हेतु अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष दोनों प्रकार के उपाय अपनाए जा सकते हैं। अप्रत्यक्ष उपाय मौद्रिक, राजकोषीय और वाणिज्यिक नीतियों के रूप में होते हैं, जिन्हें सांकेतिक नियोजन या इंडिकेटिव प्लानिंग बोलते हैं। अप्रत्यक्ष उपाय सार्वजनिक निवेश के रूप में होते हैं। अप्रत्यक्ष दृष्टिकोण में सरकार नियोजन के उद्देश्यों को आर्थिक गतिविधि से संबंधित नीतियों और विनियमन रूपरेखा में परिवर्तन ला करके पूरा करती है। फ्रांस इसका एक सबसे अच्छा उदाहरण है। और भारत की अगर बात करें हम, भारत की अगर बात करें तो भारत ने भी इस दृष्टिकोण का कृषि विकास को वांछित दिशा में लाने के लिए सफलतापूर्वक प्रयोग किया है। योजना मतलब कि जो आपका होता है प्रादेशिक नियोजन जो होता है उसको एक प्रकार से प्रयोग किया है भारत ने भी। और दूसरी ओर प्रत्यक्ष दृष्टिकोण आर्थिक गतिविधि में सरकार के सीधे हस्त मतलब सरकार से के सीधे हस्त सरकार के मामलों में सीधे हस्तक्षेप करता है और उसके हस्तक्षेप पर आधारित है। और इससे इसमें नियोजन के उद्देश्य सरकार के स्वामित्व में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के माध्यम से पूरे किए जाते हैं। और यह दृष्टिकोण भारत में औद्योगिक क्षेत्र के तीव्र विकास के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए और तीव्र गति से विकास के लिए भारत में खास करके ये मॉडल लाया जाता है जो प्रत्यक्ष दृष्टिकोण होता है आर्थिक गतिविधि में इसके लिए। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है 25 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, पंचवर्षीय योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? फाइव ईयर प्लान जो होता है, मुख्य पंचवर्षीय योजना देश के विकास के लिए आरंभ करी गई थी और जब भारत स्वतंत्र हुआ था उसके बाद से पंचवर्षीय योजनाएँ लगातार चलती हैं और चलती आ रही हैं।
और इसका मुख्य उद्देश्य विकास की दर को बढ़ाना है। इस पंचवर्षीय योजना के माध्यम से निवेश को बढ़ाया जाता है और इसी के साथ साथ सामाजिक न्याय, गरीबी को हटाना, पूर्ण रोजगार की बात करना, आधुनिकीकरण, इन सभी तरफ भी फाइव ईयर प्लान में ध्यान दिया जाता है। अब अब तक हमारे देशों में लगभग तेरह पंचवर्षीय योजनाएं लाई जा चुकी हैं, ठीक है, और जिसके माध्यम से सरकार द्वारा कोई मतलब कोई ना कोई उद्देश्य तय किया जाता है पहले और फिर उस उद्देश्य पर काम किया जाता है। और इन फाइव वर्षीय योजना के माध्यम से देश की आर्थिक स्थिति में बहुत सुधार किया गया है। और आपको बता दूं, आजकल तो नीति आयोग, योजना आयोग का जो मतलब कि था वही नीति आयोग है, तो नीति आयोग, योजना आयोग जो एक ही नाम है, दोनों बदल दिया गया। तो इस तरीके से ये सब क्या करते हैं कि पहले पाँच साल या चार साल का जो मतलब पाँच साल का जो पंचवर्षीय योजनाएं होती थी उनमें पहले से निर्धारित कर लेते थे कि भाई जीडीपी इतने से इतने बढ़ानी है हमको, फिर उसी पर काम करते थे देश के लोग और वो आगे बढ़ाते थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये मॉडल तैयार कर किया जाता था। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजनाओं के इतिहास पर टिप्पणी कीजिए। पंचवर्षीय योजनाओं की अगर बात की जाए तो 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को भारत के पहले प्रधानमंत्री थे उस समय जवाहरलाल नेहरू जी, उन्होंने संसद में पहली पंचवर्षीय योजना प्रस्तुत करी। फाइव ईयर प्लान आज़ादी के बाद भारत सरकार द्वारा संसाधन के प्रभावी और संतुलित उपयोग के लिए अपनाई गई योजनाओं का एक औपचारिक मॉडल था। पंचवर्षीय योजनाओं का संचालन करने के लिए भारतीय योजना आयोग जो था उसका गठन किया गया। भारतीय योजना आयोग को अब नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। योजना आयोग का गठन पाँच मार्च को किया गया था, सॉरी पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को किया गया था। फाइव ईयर प्लान, इसका मतलब फाइव ईयर प्लान का मुख्य उद्देश्य था कि संसाधनों का उचित तरीके से आवंटन किया जाए, उत्पादन में वृद्धि करी जाए और हर किसी के लिए जो रोजगार है उसके अवसर को प्रदान किया जाए, ताकि हर एक लोग जो है जिनमें बेरोजगार लोग हैं उनको रोजगार दिया जाए। बेरोजगारी दर इससे कम होगी, रोजगारी दर में वृद्धि होगी, प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगा, ऑटोमेटिक जीडीपी बढ़ेगी और इससे क्या होगा, हमारा देश आगे बढ़ेगा। इन योजनाओं के माध्यम से योजना आयोग को देश के सभी नागरिकों के जीवन स्तर को ऊपर पहुंचाने की जिम्मेदारी सौंपी गई और अब तक तेरह पंचवर्षीय योजनाएं भारत में चलाई जा चुकी हैं, ठीक है, और ज़्यादा ही हो गई अब तो, अब और भी योजनाएं चल रही हैं इस समय, अगली पंचवर्षीय योजनाएं, ठीक है। आगे देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सत्ताईस नंबर, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में खनिज संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध है, स्पष्ट कीजिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए अगला प्रश्न है खनिज संसाधन, प्रश्न क्या है, खनिज संसाधन के बारे में पूछा गया कि केंद्र शासित प्रदेश जो है लद्दाख, क्योंकि लद्दाख जो है क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, जम्मू और कश्मीर, अट्ठाईस राज्य हैं भारत में और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिनमें से क्या है, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनमें से आपका जम्मू और कश्मीर दो हो गए हैं अब, ठीक है। देखिए केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख जो है खनिज संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध है। यहाँ पर पूगा घाटी में बेरोक्स यानी कि सुहागा एवं गंधक के विशाल भंडार पाए जाते हैं और लेह और कारगिल दोनों में अच्छी गुणवत्ता का संगमरमर और सीमेंट ग्रेड का चूना पत्थर यहाँ पर पाया जाता है। लद्दाख के बर्फीले क्षेत्र में यूरेनियम की खोज भी की गई, मतलब उसकी पुष्टि करी गई है। उत्तरी लद्दाख में मुद्रा सियोग घाटी में स्थित एक छोटा सा गांव उद्रभारू है। यहाँ खुदाई में उच्च सांद्रता वाले यूरेनियम और थोरियम के भंडार मिले हैं और यह आशा की जा रही है कि संघ शासित क्षेत्र के रूप में स्थापित होने के पश्चात यहाँ अवसंरचना विकास में तीव्रता आएगी और संसाधनों का उचित संदोहन संभव हो पाएगा। ये एक प्रकार से मतलब लद्दाख के बारे में मैंने आपको बताया। इसके अलावा आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का काम करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, हिमालय के पार बसे लद्दाख को कोल्ड डेजर्ट यानी शीत शुष्क रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है, स्पष्ट करें। प्रश्न बढ़िया है। हिमालय के पार बसे लद्दाख क्षेत्र को कोल्ड डेजर्ट यानी कि शीत शुष्क रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है, इस बात को स्पष्ट करें। तो जलवायु की अगर बात की जाए यहाँ के लद्दाख की, तो हिमालय के पार जो बसे यानी ट्रांस हिमालय जो है उसके पार लद्दाख बसा हुआ है। लद्दाख क्षेत्र को कोल्ड डेजर्ट यानी कोल्ड डेजर्ट के नाम से जानते हैं, शीत शुष्क रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है। हिमालय पर्वत मानसून को यहाँ पहुँचने से रोक देता है और इस क्षेत्र में समशीतोष्ण और शुष्क जलवायु का मिश्रण बना रहता है। भारत के कुल शीत मरुस्थल का लगभग सतासी दशमलव चार परसेंट हिस्सा लद्दाख क्षेत्र में अकेले है। बाकी साढ़े बारह परसेंट या बारह दशमलव छः प्रतिशत हिस्सा हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति के अंतर्गत आता है और इस क्षेत्र का तापमान सर्दियों में लगभग माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। इन क्षेत्र में बहुत कम वर्षा होती है और जो होती भी है वह बर्फ़ के रूप में परिवर्तित हो जाती है। भारत में सबसे कम वर्षा लेह स्थान पर होती है, लेह लद्दाख वहीं पर पड़ता है, लेह में होती है जो नौ दशमलव दो सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है, बहुत कम वर्षा है ये। उपयुक्त जलवायु परिस्थितियों के कारण से यहाँ की ज़्यादातर भूमि जो है कृषि और पेड़ पौधों से रहित बंजर है और इस विषम भौगोलिक परिस्थितियों व ठंडे शुष्क रेतीले मोटे बनावट वाले भूमि की उपज बहुत ही कम है। यहाँ पर आप देखते हैं द्रास, सुरु और जांस्कर में भारी बर्फबारी होती है। ये कई महीनों तक देश के बाकी हिस्सों से कटे रहते हैं। लद्दाख में अनेक ग्लेशियर भी अवस्थित हैं, जिसमें खास करके नुब्रा घाटी में सियाचिन ग्लेशियर है। सियाचिन हिमनद, हिमनद माने ग्लेशियर होता है, हिंदी में हिमनद बोलते हैं, अंग्रेजी में ग्लेशियर, बर्फ़ के बड़े बड़े पहाड़। बहत्तर किलोमीटर लंबा बर्फ़ का पहाड़ है। यह काराकोरम क्षेत्र में सबसे लंबा ग्लेशियर है और विश्व के गैर ध्रुवीय भाग में दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है ये सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन जो बिचाफो एवं बाल्टेरो सिगार घाटी इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण हिम नदियाँ हैं, मतलब इसी से नदियाँ निकलती हैं जो कि बर्फीली नदियाँ होती हैं, ठीक है, इसी से बहती हैं। इसके अलावा गंगोत्री ग्लेशियर आप देखते हैं यहाँ पर नहीं है लेकिन अलग अलग एरिया में है। गंगोत्री, यमुनोत्री, चेम चोमायुंग डुंग ग्लेशियर। तो ग्लेशियर जो होते हैं वो बर्फ़ जमी होती है पहाड़ों पर, ऊंचे ऊंचे स्थानों पर, ठीक है, वही होती हैं। लद्दाख पेयजल और सिंचाई के लिए ग्लेशियर के पानी पर निर्भर है। इसके अलावा द्रास कारगिल जिले में बत्तीस सौ तीस मीटर की ऊंचाई पर बसा एक कस्बा है। यह जोजिला दर्रे, जोजिला दर्रा है। एक दर्रा जो होता है उसको पास बोलते हैं, मतलब कि आने जाने का रास्ता होता है पहाड़ों के बीच में, तो उसके चरणों में है। और आ, कश्मीर से लद्दाख जाने के लिए यह यहाँ से रास्ता गुजरता है और इसी कारण से इसे लद्दाख का द्वार कहा जाता है, ठीक है। और खास करके भारत का सबसे ठंडा स्थान द्रास है, जहाँ जनवरी का तापमान माइनस उनचास डिग्री सेल्सियस पहुँच जाता है। लेह में शीत मतलब कि शीतलतम तापमान माइनस अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस रहता है। लद्दाख में दैनिक तापांतर की अगर बात की, दैनिक तापांतर मतलब एक दिन में जो ताप घटता बढ़ता रहता है, एक दिन में जो तापांतर है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है कि भाई गर्मी इतना हो गई, ठंडी फिर तुरंत घट गई। लद्दाख में जैसे मान लेते हैं एक दिन में मान लेते तापमान हो गया आपका उनचास डिग्री सेल्सियस माइनस का, फिर एक प्रकार से पाँच डिग्री सेल्सियस आपका आ गया जो है, या इक्कीस डिग्री सेल्सियस आपका हो गया तापमान दिन का। तो आप मान लीजिए इसमें कितना बढ़ोतरी, मतलब बहुत ज़्यादा घटोतरी होगी, मतलब कि बहुत ज़्यादा अंतर हो गया, उसी को तापांतर बोलते हैं। दैनिक तापांतर अधिक पाया जाता है। लद्दाख में नदियाँ दिन में बहुत समय ही प्रभाव, मतलब कुछ समय तक ही प्रभावित हो सकती हैं, शेष समय में जम जाती नदियाँ बर्फ़ से। गर्मियाँ शुष्क और खुशनुमा होती हैं। गर्मियों में तापमान तीन डिग्री से लेकर के पैंतीस डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, लेकिन ठंडियों में ही तापमान अट्ठाईस डिग्री से लेकर के उनचास डिग्री तक पहुंच जाता है, माइनस का, ठीक है। तो आप सोचो कितना तापांतर होता है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है उनतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रादेशिक नियोजन की आवश्यकता किन कारणों से हुई है, इसके बारे में बताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रादेशिक नियोजन की आवश्यकता निम्नलिखित कारणों से हुई है। पहला कारण है भैया, तेज गति से विकास हो रहा है और तेज गति से विकास करने के नाम पर मानव ने अपने स्थानीय, क्षेत्रीय, प्रांतीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तरों पर इस तरह का बदलाव किया है कि वातावरण में या वातावरण में तथा हमारे पारिस्थितिकी का जो संतुलन है वो बिगड़ता चला जा रहा है और बिगड़ गया है। तो इसीलिए प्रादेशिक नियोजन की बहुत ज़रूरत है ताकि वातावरण को ध्यान में रख करके हम अच्छे तरीके से अपना विकास कर पाएँ। दूसरी बात है, सामाजिक आर्थिक असमानता को कम करने के लिए, पारिस्थितिकी असंतुलन को रोकने के लिए प्रभावी प्रादेशिक नियोजन बनाने की दिशा में व्यापक व्यापक स्तर पर यानी बड़े पैमाने पर काम करना ही प्रादेशिक नियोजन कहलाता है। तो ये भी एक कारण रहा है, प्रादेशिक नियोजन की आवश्यकता इसलिए पड़ती है। इसके अलावा अलग अलग देशों की विकास की रफ्तार अलग अलग है, इसीलिए सभी की रफ्तार को एक साथ करने की कोशिश है, प्रादेशिक नियोजन एक काम है ऐसा। इसके अलावा अगला जो ये काम करता है प्रादेशिक नियोजन या इसका उद्देश्य या इसकी विशेषता ये है कि जो देश अभी पिछड़े हुए हैं वे लगातार प्रयत्नशील हैं कि सही तरह से नियोजित कर विकास की रफ्तार को बढ़ाया जा सके। इसीलिए प्रादेशिक नियोजन जरूरी है कि जो देश पिछड़े हुए हैं उनको आगे बढ़ाया जाए, उनकी जो विकास की गति है उसको तीव्र किया जाए, उसको तेज किया जाए। ठीक है। दूसरी बात, प्रादेशिक नियोजन इसलिए आवश्यक है क्योंकि इसमें उपलब्ध संसाधनों का प्रयोग उचित ढंग से किया जाता है। अगर प्रादेशिक नियोजन के तहत अगर संसाधनों का दोहन होगा तो उचित मात्रा में उसका प्रयोग किया जाएगा और उचित दोहन किया जाएगा ताकि भावी पीढ़ी के लिए वो बचा रह सके, यानी सतत विकास होगा। प्रादेशिक नियोजन में इस तरह से नीतियों को बनाया जाता है कि किसी भी संसाधन का दुरुपयोग ना हो सके और सभी संसाधनों का सदुपयोग हो सके, इस दृष्टि से इसको बनाया जाता है। तो प्रादेशिक नियोजन की आवश्यकता इन्हीं कारणों से है। ठीक है, आज आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पंचवर्षीय योजनाओं के लाभ तथा विशेषताएं बताइए। पंचवर्षीय योजनाओं के लाभ और विशेषताएं क्या, फटाफट से आप बताएंगे। देखिए, पंचवर्षीय योजना को 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, पहली बात। दूसरी बात, इन पंचवर्षीय योजनाओं के संचालन के लिए 15 मार्च 1950 को भारतीय योजना आयोग का गठन किया गया। जो अब मोदी की सरकार जब से आई थी, मोदी जी की सरकार, तब से इसको जो है इसी योजना आयोग का नाम बदल करके नीति आयोग कर दिया गया। इसके योजना आयोग के अध्यक्ष या नीति आयोग के अध्यक्ष स्वयं प्रधानमंत्री जी स्वयं होते हैं। पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत कुछ योजनाओं को पाँच वर्षों तक चलाया जाता है और जिससे कि देश का विकास हो सके और फिर अगले पाँच वर्ष के लिए नई योजनाएं बनाई जा सकें, ये होती है पंचवर्षीय योजनाएं। इसके अलावा पंचवर्षीय योजना के माध्यम से निवेश को बढ़ाया जाता है। निवेश यानी कि दूसरे देशों को लेकर के, या फिर निवेश मतलब एक प्रकार से बोलते हैं कि पैसा जितना ज़्यादा लगाया जा सके, पूंजी जितने ज़्यादा लगाई जा सके, उसी को निवेश बोलते हैं। इन योजनाओं के माध्यम से सामाजिक न्याय, गरीबी हटाने का कार्यक्रम, पूर्ण रोजगार की बात, आधुनिकीकरण, इन सभी पर ध्यान दिया गया था इन, इन योजनाओं में, और गरीबी हटाने को लेकर के बहुत सारा काम किया गया। इसके अलावा अब तक देश में कुल मिलाकर के तेरह पंचवर्षीय योजनाएं या तेरह से अधिक पंचवर्षीय योजनाएं चलाई जा चुकी है। इसके अलावा इन पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य देश की आर्थिक स्थिति में सुधार लाना तथा देशवासियों के जीवन शैली में सुधार लाना भी है, ताकि देश में खुशहाल रह सके, दो देश और लोक कल्याणकारी देश बन सके, आगे बढ़ सके अपना देश, भुखमरी और बेरोजगारी दर में कमी आ सके। इन योजनाओं के माध्यम से उत्पादन में वृद्धि होती है, संसाधनों का उचित आवंटन होता है और हर किसी को रोजगार का अवसर प्रदान करना भी इसका उद्देश्य रहता है पंचवर्षीय योजनाओं का। तो पंचवर्षीय योजनाओं को लेकर के दो तीन प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, इनको आप ध्यान में से पढ़ लीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों के बारे में जाना और मैंने तीव्र गति से आपको बताने का काम किया। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। इस वीडियो के माध्यम से आपने बहुत सारी चीज़ों को जाना, समझा और परखा। ये रहा आपके बहुत सारे वीडियो, तो इन सभी प्रश्नों को आप दो से तीन बार देखिएगा वीडियो को, तो आपकी समझ में सारी बातें आ जाएंगी। और mahasangram वीडियो दूसरे Subject का फिजिकल एजुकेशन का भी मैं दे दूंगा, तो उसके लिए परेशान ना हो जाइएगा। Regionalgeography का हो गया और पेपर नंबर टू जो था, जो इसमें basics of remote sensing and GIS जिसमें पढ़ाया था सुदूर संवेदन वाला, उसको भी मैंने दे दिया है। जीआईएस और सुदूर संवेदन रिमोट सेंसिंग उसको मैंने पढ़ा दिया है, तो उसका भी mahasangram वीडियो और इसका mahasangram वीडियो दोनों का दे दिया है। प्लेलिस्ट में आप जाकर के वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।